हेलो बच्चों, स्वागत है आपका विजेता सीरीज में। माई सेल्फ रौनक, और आज के लेक्चर में अपन करने वाले हैं इंटीग्रल चैप्टर के वीवीआई क्वेश्चंस। ठीक है, सबसे पहले आ, आपसे एक गुजारिश है, अगर आपने वो वन शॉट वीडियो नहीं देखा है जो अपन ने पहले कवर किया था, पूरा चैप्टर उसमें कवर था, हर कंसेप्ट के साथ वहां पे सवाल करवाया गया था, तो सबसे पहले आपसे वही गुजारिश है कि उस वीडियो को आप देखिए, बहुत बच्चों ने उसको प्यार दिया था, ठीक है, उसके लिए मैं आ, सबसे पहले thank you आप लोगों का, ठीक है। और आज के लेक्चर में अपन करने वाले यार इंटीग्रल चैप्टर में जो मोस्ट प्रोबेबल आने के चांसेस है, ठीक है, और या फिर उन कंसेप्ट के आने के चांसेस हैं, तो ये सारे कंसेप्ट आपके इसमें कवर है। यहाँ पे आपके पीवाईक्यूज कवर हो रहे हैं, सैंपल पेपर के जितने भी सवाल है उनसे रिलेटेड जो भी कंसेप्ट है वो सब इसमें कवर हो रहा है, ठीक है। और जो भी NCERT और एनसीईआरटी एग्जाम्पलर है, ठीक है, सब चीजें मैंने इसमें कवर कर ली है, या फिर कोई भी बहुत फेमस बुक है उसके भी मेन मेन सवाल सारे इसमें इंक्लूड है, ठीक है। देखो बिल्कुल बेसिक से चालू करेंगे और फिर उसको धीरे धीरे अपना लेवल इंक्रीज करते जाएंगे और लास्ट में अपन करेंगे लॉन्ग जो भी क्वेश्चन है उनकी प्रैक्टिस, और मैं आपको वो बताऊंगा कि कहां पे आपको कौन सा मेथड और कौन सा स्टेप जो है वो यूज करना है, ठीक है। चलिए चालू करते हैं आज का लेक्चर। तो भाई तैयार हो जाइए, और आज मैं कोई मोटिवेशनल शायरी नहीं बोलूंगा क्योंकि मैं चाहता हूं इस लेक्चर के थ्रू आप मोटिवेट हो। ये बहुत प्यारा चैप्टर है, मेरे दिल के करीब है इंटीग्रल, क्योंकि यार ये कैलकुलस की जान है, ठीक है, मैथ्स की जान है, और इससे बहुत सारे जो आगे के चैप्टर्स हैं आप अपने अच्छे कर सकते हैं। तो चालू हो जाइए कॉपी और पेन लेके और एक एक सवाल की अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा। चालू करते हैं। देखिए सबसे पहले अपन देखेंगे वीवीआई क्वेश्चंस है ना, और फिर उसके बाद पीवाईक्यूज अपन इसमें आ, साथ के साथ लास्ट में प्रैक्टिस कर लेंगे, और आ, बीच में भी मैंने उनको यूज किया हुआ है। सबसे पहले एक सवाल है बिल्कुल बेसिक से, ये वार्म अप सवाल मैं करवाऊंगा तीन चार, और फिर उसके बाद अपन अच्छे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस इसमें चालू कर देंगे। पहला सवाल ये रहा बच्चों, ट्रिग्नोमेट्री में ध्यान दीजिएगा, जब भी आपको आ, कोई ट्रिग्नोमेट्री बोला गया तो उसको सबसे पहले आपको सिंप्लीफाई करना है और फिर उसको इंटीग्रेट करना है। जैसे यहां पे आप देखेंगे cos 2x आ रहा है, अब आप cos 2x आ रहा है और नीचे cos x आ रहा है। आप मुझे कोई फॉर्मूला बता सकते हैं cos 2x का? क्या आपको ये फॉर्मूला पता है कि cos 2x is equals to two times of cos square x minus one? और ये फॉर्मूला आपको वहां पे अपनी कॉपी में भी लिखना है, ठीक है। डायरेक्ट ऐसा नहीं है मनी मन में क्वेश्चन कर लिया और बोल दिया सर ये फॉर्मूला यूज हो रहा है, पर वहां पे आप लिख भी दीजिएगा, ठीक है। अब cos 2x का अगर आप ये फॉर्मूला इसके अंदर यूज करेंगे तो ध्यान से देखिए क्या बनेगा। यहां पे अपन देखते हैं, ये बच्चों ये बन जाएगा इंटीग्रेशन, बताइए भाई cos 2x का फॉर्मूला लगाइए तो ये बनेगा two times of cos square x minus one, है ना, और माइनस में कितना आ जाएगा बताइए, माइनस में आ जाएगा cos 2 theta का फॉर्मूला, यहां पे x की जगह थीटा रिप्लेस कर दीजिए, ये आ जाएगा two cos square theta minus one, upon में, अपॉन में कितना आ जाएगा cos of x minus cos of theta. चलिए अब इसको और सिंप्लीफाई करते हैं, कुछ कैंसिल हो रहा है क्या, कुछ कैंसिल हो रहा है बता सकते हैं आप। देखेंगे ये माइनस वन से माइनस वन क्या हो जाएगा कैंसिल, बच्चों ऊपर से टू कॉमन निकल जाएगा। अब जैसे ही आप टू कॉमन निकालेंगे तो ध्यान से देखिए ये बन जाएगा, एक फॉर्मूला बनता है a square minus b square का, क्या होता है a plus b into a minus b. तो लिख लीजिए Since a square minus b square is equals to a plus b into a minus b, ठीक है। देखो यार चार नंबर तुम्हें अगर लेने हैं तो तुम्हें हर स्टेप को अच्छे से लिखना पड़ेगा। तो यहाँ पे जैसे ही आप ये फॉर्मूला यूज करेंगे ये आ जाएगा cos x plus cos theta multiply, multiply में कितना आ जाएगा cos of x minus cos of theta. अब जैसे ही आप ये लगाएंगे आपको कुछ कैंसिल होता हुआ दिखेगा, बता सकते हैं क्या कैंसिल हो रहा है? तो आप बोलेंगे सर यहां पे, यहां पे ये माइनस वाला टर्म क्या हो जाएगा, कैंसिल। अब बच्चों इसका इंटीग्रेट करना कितना आसान है, ध्यान से देखिए। cos x, cos x का इंटीग्रेशन क्या होता है, sin x, तो भाई लिख लीजिए is equal to two times of, यहां पे आ जाएगा sin of x plus भाई cos theta. अब अब कई बच्चे इसमें गलती क्या करते हैं, देखिए यहां पे मैं वो भी चीजें बता दूंगा जहां पे बच्चा गलती करता है। Cos theta का इंटीग्रेशन वो बोलता है sin theta, पर मुझे ये बताइए यहाँ पे क्या है, dx है, यहाँ पे क्या है आपके पास dx है, और अगर यहाँ पे dx है तो थीटा क्या हो जाएगा उसके रिस्पेक्ट में कांस्टेंट, तो बाहर निकल जाएगा, और कांस्टेंट अगर बाहर निकल जाएगा तो भाई यहाँ पे cos theta आ गया और अंदर कितना बन गया वन, वन का इंटीग्रेशन होता है x और प्लस क्या आ जाएगा c। कुछ बच्चे प्लस सी नहीं लगाते, ठीक है, आ, तो जब भी इनडेफिनिट इंटीग्रेशन होता है जहां पे लिमिट्स नहीं दे रखी होती आपको प्लस सी लगाना होता है। अब आप मुझे बताइए जल्दी से इसमें से कौन सा जो आंसर है वो मैच हो रहा है, तो आप बोलेंगे sir two sine x plus x cos theta, ये बिल्कुल ये वाला ए ऑप्शन मैच हो जाएगा। अगर ये आना चाहे तो एक दो नंबर में ये क्वेश्चन दे सकता है, और आप अगर दे तो यार तुम पूरी स्टेप लिख लेना, ठीक है, ऐसा ना हो कि तुम डायरेक्ट आंसर ये लिखा और सेकंड स्टेप में अपना आंसर लिख दिया, ऐसा नहीं करना है अपन को, अपन को हर एक स्टेप को अच्छे से लिखना है। चालू करें, चलते हैं अगले सवाल की तरफ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा बच्चों, e की पावर x, ठीक है। देखो इस, इस क्वेश्चन को पूछने के तीन चार वेज होते हैं। पहला वो ये भी पूछ सकता था वन अपॉन ई की power two x plus e की पावर माइनस टू एक्स, या फिर इसको ऐसा भी पूछ सकता था e की power x upon one plus e की power two x d x, है ना। जितने भी ये e की पावर x के खेल है ना, ध्यान से सुनना क्या करना होता है। E की पावर x के खेल में आपको e की पावर x को t मानना है। क्या करना है, e की पावर x जब भी आए आप e की पावर x को t मानने का अपना लक्ष्य रखें। देखें देखें भाई यहां पर आपको क्या गिवन है, वन अपॉन ई की पावर x प्लस ई की power minus x and d x. देखो ये सवाल बहुत ज्यादा रिपीट होते हैं इसलिए मैं फिर से बता देता हूं। जब भी बच्चों e की पावर x हो तो आपका एक ही लक्ष्य होना चाहिए, e की पावर x को t मानना। उसका रीजन सुनना, उसका रीजन ये होता है क्योंकि बच्चों e की पावर x का डिफरेंशिएशन भी e की पावर x होता है। तो अगर आप, अगर आप यहां पे e की पावर x को t मानेंगे तो ध्यान से देखिए e की पावर x अगर t है इसका डिफरेंशिएशन हो जाएगा e की power x dx is equal to कितना हो जाएगा dt। क्यों? क्योंकि बच्चों जब भी अपन किसी वेरिएबल को दूसरे वेरिएबल में कन्वर्ट करते हैं तो अपना मकसद क्या होता है कि उस वेरिएबल को पूरा एलिमिनेट कर देना। तो यहां पे अपन जितने भी x आ रहे हैं उसको किस में कन्वर्ट कर देंगे, t में।
चलिए अब मुझे ये बताइए, यहाँ पे e की पावर माइनस एक्स है, ठीक है, तो एक चीज तो तुम क्या कर सकते हो, इसको वन अपॉन ई की पावर x ले सकते हो और इसका एलसीएम ले सकते हो। पर एक और चीज कर सकते हो, वो क्या कर सकते हो, यहाँ पे आप e की पावर x से ऊपर भी मल्टीप्लाई कर सकते हो, है ना, इसको i बोल के ऊपर भी मल्टीप्लाई कर सकते हो और नीचे भी क्या कर सकते हो बच्चों, मल्टीप्लाई। उसका फायदा क्या होगा देखना, उसका फायदा ये होगा बच्चों, ऊपर आ जाएगा e की power x dx upon, upon में कितना आ जाएगा, इसको जब इसके साथ मल्टीप्लाई करोगे बेस सेम होता है, पावर ऐड होती है, और पावर अगर ऐड करोगे तो ये आ जाएगा e की पावर टू एक्स प्लस वन। देख लो भाई, अब किसको टी माना था आपने, e की पावर x को टी माना था। भाई जल्दी से कॉपी पेन चलाइए और आंसर बताइए, क्या ये ऐसा कुछ बन गया one upon one plus t square d t. और बच्चों इसका इंटीग्रेशन क्या होता है, इसका इंटीग्रेशन होता है टेन इनवर्स टी और प्लस सी। क्या ये बात सबको समझ में आ रही है? बिल्कुल वार्म अप सवाल है ये। अब टी की जगह वापस से रख दीजिए तो ये आपके पास क्या बनेगा, टेन इनवर्स। टेन इनवर्स में कितना आ जाएगा, e की पावर x और प्लस सी। देखो इस चैप्टर से दो तीन जो सवाल भी बनेंगे, मैं चाहता हूं हर एक सवाल सब बच्चे का सही हो, ठीक है। तो चालू करें नेक्स्ट क्वेश्चन। तो ये आप ऑप्शंस मैच कर लीजिए, ये ऑप्शन हो जाएगा आपका, सबका आंसर यही आ रहा है क्या? चलिए अगला का सवाल ये रहा, ये रहा अगला सवाल। अब इस, इस टाइप का सवाल देखो पिछले साल भी पूछा गया था, इस टाइप का था। यहां पे ध्यान से देखना, साइन भी हो सकता है, कॉस भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो तुम्हें क्या करना है, तुम्हें हमेशा याद रखना ये जो एंगल है इनका डिफरेंस ऊपर क्रिएट करना है। इन दोनों का डिफरेंस बता सकते हैं कितना बनेगा जल्दी से भाई, इन दोनों का डिफरेंस आपके पास आ जाएगा x minus a minus times of x minus b, सही है क्या? ये आपका डिफरेंस बन गया। अब अगर ये आपका डिफरेंस बन गया तो बच्चों ये वैल्यू कितनी आ गई, ये वैल्यू इक्वल टू आ गई b माइनस ए। अब, अब ये ही क्यों किया अपन ने, उसका रीजन मैं आपको बताता हूं। बच्चों मैंने क्या किया, ये कांस्टेंट क्वांटिटी है, ठीक है, तो यहां पे वन, आ, देखो वन है, है ना, इसका इंटीग्रेट करना था, ये वन है, तो ध्यान से देखना, इसको मैंने क्या किया, यहां पे लिख दिया sine, sine this minus this, ये हो गया x minus a minus times of x minus b upon, upon में कितना आ गया, ध्यान से देखिए, यह आ जाएगा sine of x minus a multiply sine of x minus b and dx, ऐसा आ गया। और बच्चों इसको मल्टीप्लाई किया है तो उसको डिवाइड भी करना पड़ेगा। अब मैंने डिवाइड में क्या लिख दिया, ध्यान से देखना, इसको लिख दिया वन अपॉन साइन, साइन में कितना लिख दिया बी माइनस ए। अब ये b माइनस ए क्यों लिखा, क्योंकि बच्चों इसको सिंप्लीफाई किया तो b माइनस ए आ गया, और b माइनस ए कांस्टेंट है तो आप इसको मल्टीप्लाई का बाहर भी निकाल सकते हो। अब बच्चों मुझे ये बताओ, अपन ये, इसको अगर मैं कैपिटल ए बोल देता हूं और इसको मैं कैपिटल बी बोल देता हूं, तो कौन सा फॉर्मूला यूज होगा? तो आप बोलोगे सर यहां पे आप फॉर्मूला यूज कर सकते हैं sine of A minus B का। अब ये फॉर्मूला आप जैसे यूज करेंगे आ जाएगा sine A cos B minus cos A sine B. क्या ये फॉर्मूला सब समझ पा रहे हैं? और अगर ये फॉर्मूला आप लगा देंगे, देखो उसका फायदा आपको समझ में आ जाएगा। भाई ये फॉर्मूला आप यूज कीजिए, ये बन जाएगा वन अपॉन साइन, साइन में कितना आ जाएगा बी माइनस ए मल्टीप्लाई, ध्यान से देखना भाई, साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला लगा दीजिए, साइन ए है ना भाई, स्टेप मिस मत कर लेना, sine A cos B minus cos A sine B. क्या ये बात सब समझ पा रहे हैं? अब अगर नीचे आप देखोगे, नीचे क्या लिखा हुआ है, नीचे लिखा हुआ है sine of x minus A multiply sine of x minus B. अब, अब मुझे ये बताओ, यहां पे dx है, क्या तुम ये समझ पा रहे हो? इसको जैसे अलग अलग करोगे क्या कैंसिल होता हुआ दिख रहा है? और अगर कैंसिल होता हुआ दिख रहा है तो बच्चों यहां पे कितना आ गया, sine of B minus A multiply, ध्यान से देखना, अगर इसको इसके साथ लेकर अलग करोगे तो क्या ये sine x minus A cancel हो जाएगा, और अगर sine x minus A cancel हो जाएगा तो बच क्या जाएगा, cot of x minus A minus cot of x minus B. क्या ये बात तुम्हें समझ में आई? तो अब तुम्हें ये समझ में आ गया क्यों अपन ने इसका डिफरेंस क्रिएट किया था। और बच्चों अगर तुम्हें ये समझ में आ गया तो ये आंसर भी आ जाएगा आपके पास, ये आ जाएगा one upon one upon sine को कॉसेक लिख सकते हैं क्या, तो cosec B minus A multiply, ध्यान से देखना बच्चों कॉट का इंटीग्रेशन कितना होता है, एल एन साइन एक्स, ठीक है, और अगर ये एल एन साइन एक्स होता है तो ये बन जाएगा L N sine of x minus A minus L N of sine x minus B, ठीक है, और प्लस सी। और बच्चों L N something minus L N something वो डिवाइड में कन्वर्ट हो जाता है, तो ये क्या बन जाएगा आपके पास, ये बन जाएगा cosec of B minus A multiply L N, L N में कितना आ जाएगा sine x minus A upon sine x minus B, और साथ में कितना आ जाएगा प्लस सी। तो अगर आप देखो मॉड भी लगा देना, ठीक है, यहां पे आप मॉड लगा सकते हैं क्योंकि एल एन मॉड एक्स होता है, नेगेटिव के लिए डिफाइन नहीं होता है। तो अगर आप देखोगे तो ये वाला आंसर आपका सही हो जाएगा। क्लियर है ना? हाँ यही होगा ना, एक बार देख लेना, सही कहना अपन ने। ना, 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 गलती है क्या? गलती बता सकते हो कहां पे? ठीक है, ये मुझे पता है क्योंकि मैंने पहले सॉल्व किया हुआ है। गलती देखना, गलती पता है कहां हो गई, दिस अपॉन दिस किया तो ये कॉट आएगा, ठीक है, यहाँ पे x माइनस बी आएगा, क्लियर है क्या? और यहाँ पे क्या आ जाएगा x माइनस ए। सिमिलरली बच्चों यहाँ पे x माइनस बी आएगा और ये x माइनस ए आएगा, ठीक है। एक हल्की सी गलती पूरा सवाल आपको गलत करवा सकती है, तो ये गलती ना करें। आ, तो इसका फाइनल आंसर ये नहीं होगा, इसका फाइनल आंसर आपके पास क्या हो जाएगा, cosec b minus A this, इसका सही आंसर है सी। क्लियर है क्या? एक प्लस की गलती, हल्की सी प्लस माइनस की गलती, आप देख सकते हैं आपका सवाल पूरा गलत और दो नंबर गए, ठीक है, तो ये गलती ना करें, ठीक है। चलें आगे, आगे चलते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल ये रहा, अगला सवाल ये रहा।
कहां गया, ये रहा, करें भाई। अब देखिए मैं मैं फिर से रिवाइज करवा देता हूं उन सारे फॉर्मूलाज को जो अपन ने वहां पे याद किए थे, ठीक है। जिन बच्चों ने वो नहीं देखा है ध्यान से देखें। तीन फॉर्मूला आपके पास आएंगे और ये एरिया में भी यूज होते हैं। पहला फॉर्मूला, पहला फॉर्मूला होता है under root of x square plus a square dx. दूसरा फॉर्मूला होता है बच्चों under root of x square minus a square dx. और तीसरा फॉर्मूला होता है under root of a square minus x square dx. ये तीन फॉर्मूले याद है, देखना। यहां पे अपन क्या करेंगे, इसका फॉर्मूला ये बनता है तीनों का। यहां पे आप x बाई टू लिख लेते हैं, ठीक है ना, यहां पे x बाई टू और यहां भी कितना आ जाएगा x बाई टू। ये जो फंक्शन है इसको आप वापस से लिख लीजिए, ये आ जाएगा under root of x square plus a square और साथ में कितना आ जाएगा plus a square by two l n. L n में कितना आ जाएगा बच्चों, ये सोचो जब ये वन अपॉन में होता तो इसका इंटीग्रेशन क्या होता, इसका इंटीग्रेशन होता l n x plus under root x square plus a square और प्लस कितना आ जाएगा सी। सिमिलरली बच्चों ये आ जाएगा x upon two under root x square minus a square. अब बच्चों यहाँ पे प्लस या माइनस कैसे डिसाइड करते हैं, ए स्क्वायर के साइन से। तो यहाँ पे आ जाएगा minus a square by two l n l n x plus under root x square minus a square n plus कितना आ जाएगा सी। सिमिलरली ये निकालेंगे तो ये आ जाएगा under root a square minus x square और plus a square by two. बच्चों वन अपॉन में होता तो इसका इंटीग्रेशन होता sine inverse x upon a और प्लस कितना आ जाता सी। तो ये फॉर्मूला आप इन तरीके से लिख लेना जब भी इस टाइप का आपके पास सवाल आए। तो अब अगर अगर ये सवाल की मैं बात करूं, बताएं भाई, सबसे पहले आप क्या करेंगे, इसका परफेक्ट स्क्वायर बनाएंगे। अब इसका परफेक्ट स्क्वायर बनाया तो ध्यान से देखिए, ये सवाल आपको गिवन था, ये सवाल आपको क्या गिवन था, under root x square minus eight x. अब बच्चों एट का आधा कितना होता है चार, और चार का स्क्वायर कितना होता है सोलह, तो प्लस कितना लिख दिया सिक्सटीन। और क्योंकि आपको यहां पे सिर्फ सेवन दिया था तो आपने माइनस कितना कर दिया नाइन। क्या ये बात समझ पा रहे हैं? अगर सिक्सटीन नाइन माइनस नाइन करेंगे तो वो सेवन ही आता है। अब बच्चों अगर और इसको लिखना चाहें तो ये आप क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं x माइनस फोर का होल स्क्वायर माइनस थ्री का होल स्क्वायर एंड dx। अब बच्चों ये किस फॉर्म का है, under root of x square minus a square. तो फॉर्मूला लिख दीजिएगा under root of x square minus a square का ये फॉर्मूला बनता है x upon two under root x square minus a square minus a square by two l n l n x plus under root x square minus a square और प्लस कितना आ जाता है सी। और अगर ये फॉर्मूला आप लिख लेंगे तो भाई यहां पे x की जगह कितना है x माइनस फोर और a की जगह कितना है तीन। तो भाई लिख लीजिए, ये बन जाएगा x minus four upon two under root under root x square minus a square.
और minus a square by two और एल एन एल एन में कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा this L N, L N में एक्स, एक्स की जगह x minus four plus under root x square minus a square, ये डायरेक्ट ये लिख सकते हैं x square minus eight x plus seven और प्लस कितना आ जाएगा सी। क्या ये बात आपको समझ में आई? तो इस टाइप का जब भी सवाल आए दो नंबर में वो पूछ सकता है, ठीक है, पर फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए और फॉर्मूला मैंने याद करने का ट्रिक आपको सिखा दिया, आप तीनों में कंफ्यूज ना हो इसके लिए पहले ही फॉर्मूले आप लिख लें, ठीक है, जो पंद्रह बीस मिनट मिलते हैं स्टार्टिंग में आप उसमें लिख सकते हैं। चालू करते हैं, ठीक है, अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल ये रहा, करो भाई, देखो दो तीन नंबर में ये सवाल आ सकता है। मैंने क्या कहा था, लेवल धीरे धीरे बढ़ता जाएगा। चालू करते हैं इस सवाल को। अब कई बच्चे इसमें गलती क्या करते हैं वो मैं बता देता हूं। वो क्या करते हैं, इसको ऊपर ले जाते हैं, है ना, और फिर घिसपिस काम कर देते हैं। ऐसा आपको नहीं करना है बच्चों। देखो अगर जिसके साथ कुछ भी नहीं होता उसके साथ एक होता है, सबका मालिक एक है ना। तो अगर एक है और एक को मैं क्या लिख सकता हूं, इस वन को मैं लिख सकता हूं sine square x plus cos square x. Clear है क्या? और अगर आप ये लिख सकते हैं तो ये आप लिखकर जैसे ही करेंगे आपका सॉल्व हो जाएगा। ध्यान से देखें, यहां पे जैसे आप इसको लिखेंगे यहां आ जाएगा sine square x plus cos square x और अपॉन में कितना आ जाएगा, अपॉन में आपके पास आ जाएगा sine square x into cos square x. क्या ये बात सबको समझ में आ रही है? और अगर ये बात सबको समझ में आ रही है, इसको अलग अलग कर दीजिए भाई, इसको अलग अलग कर दीजिए। राजस्थान में हो रही है बहुत खतरनाक गर्मी, ठीक है, एसी चल रहा है सोलह सत्रह पे और ये गर्मी हो रही है, ठीक है, तो आपके वहां कैसी गर्मी है बता सकते हैं, ठीक है। इसलिए कहते हैं भाई ज्यादा से ज्यादा पेड़ लगाएं अपने घर के आसपास, है ना, तो आज भी लगा सकते हैं आप <laughs> नहीं तो देख सकते हैं आने वाले टाइम में खतरनाक गर्मी है। चलिए देखो इसको अलग अलग करके देखते हैं, तो sine square upon sine square cancel और वन अपॉन कॉस स्क्वायर क्या बन जाएगा, सीकेंट स्क्वायर। तो लिख लीजिए secant square x plus plus ये देखो कॉस स्क्वायर से कॉस स्क्वायर गया और यहां पे कितना आ गया cosec square x and dx. क्या ये बात सबको समझ में आई? और बच्चों सीकेंट स्क्वायर एक्स किसका इंटीग्रेशन, सीकेंट स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, टेन एक्स। बहुत ही बढ़िया, तो यहां आप लिख लीजिए tan of x minus cot of x और प्लस कितना आ जाएगा सी। और इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। ये हाँ, ये चार नंबर में नहीं आएगा, ये दो नंबर में आपसे पूछा जा सकता है। चले आगे अगला। अब बच्चों देखो यहाँ पे एक फॉर्म मैं आपको बताने वाला हूँ। इस फॉर्म को अपन ने वहां पे भी देखा था वन शॉट में, और वापस से मैं इसको रिपीट करवा देता हूँ, ध्यान से देखिए। अगर बच्चों मैं आपसे बोलूं इंटीग्रेशन, ध्यान से सुनना, e की पावर x है और इसके साथ मल्टीप्लाई में बच्चों एक तो एफ एक्स और एक मल्टीप्लाई में क्या है एफ डैश एक्स और साथ में कितना है बच्चों डी एक्स। तो इसका इंटीग्रेशन किसके इक्वल होता है, e की power x into f of x और प्लस कितना आ जाता है सी।
ये कैसे आता है, इसको अलग अलग करते हैं, बाई पार्ट्स लगाते हैं और ये बन जाता है। तो इस तरीके से पर आपको फॉर्म याद रखना है और इस फॉर्म को पहचानने का एक तरीका है कि एक तो e की पावर x आता है, इसके साथ मल्टीप्लाई में एक फंक्शन आता है, वो ट्रिग्नोमेट्रिक भी हो सकता है, एल्जेब्रिक भी हो सकता है, कुछ भी बन सकता है। अब बच्चों देखो इस सवाल को अपन करते हैं तो ध्यान से देखना, इसको मैंने क्या किया, ऐसा लिख दिया e की पावर x और इसके साथ मल्टीप्लाई में भाई इसको अंदर मल्टीप्लाई किया तो ये बन जाएगा cosec x into cot x minus कितना आ जाएगा, माइनस आ जाएगा, माइनस में cosec x। अब बच्चों इसके अंदर आपको पहचानना पड़ेगा किसको मैं fx मानूं और किसको f dash x मानूं। तो ध्यान से देखिए, अगर, अगर मैं देख रहा हूं इसका डिफरेंशिएशन ये नहीं है, पर अगर ये वाला फंक्शन लेता हूं और इसका डिफरेंशिएशन करता हूं तो cos x का, cosec x का डिफरेंशिएशन होता है minus cosec x cot x। तो अगर आप देखेंगे तो fx आपके पास क्या बन जाएगा, fx आपके पास आ जाएगा माइनस cosec x और इसका f dash x कितना हो जाएगा, इसका f dash x हो जाएगा cosec x into cot x। क्या ये बात समझ में आ रही है? और अगर ये बात तुम्हें समझ में आ रही है तो ध्यान से देखें भाई, ये फॉर्म बन गया इंटीग्रेशन ऑफ e की power x f dash x plus f x। क्या ये बात समझ में आ रही है भाई? अगर ये f dash x plus f x बन गया और dx बन गया तो इसका आंसर होता है e की power x into f x plus c, और एफ एक्स का वैल्यू फिर से रखिए तो ये आ जाएगा e की power x into f x। F x अपन ने किसको माना है, माइनस कॉसेक एक्स को, लिख लीजिए, और प्लस कितना आ जाएगा c। क्या ये क्लियर है? चलें आगे, आगे चलें, आगे बात करते हैं नेक्स्ट ईयर। अब ये सवाल है बच्चों और यहां पे मुझे एफ एक्स बताना है, ये सेम वही उसी कंसेप्ट का सवाल है। देखें भाई ये क्या बन जाएगा, इंटीग्रेशन e की पावर x इंटू, जल्दी से बताएं भाई, इसको अंदर मल्टीप्लाई किया तो ये आ जाएगा secant x into tan x plus secant x और dx। अब कमेंट बॉक्स तुम्हारा है, ठीक है, अब कमेंट बॉक्स में जल्दी से बता दीजिएगा कि fx का वैल्यू क्या होगा, ये होगा या फिर ये होगा। देखते हैं कितने बच्चे इसको सही बता पाते हैं, मुझे लगता है हर बच्चा ये कर पाएगा। चलते हैं आगे इस टाइप का सवाल। बच्चों देखो इन टाइप के सवालों में अपन किसी को t मानते हैं और उसका डिफरेंशिएशन जो है वो बन जाता है। जैसे अगर मैं इसमें देखूंगा और अगर मैं वन प्लस लॉग एक्स को, वन प्लस लॉग एक्स इसको मैंने क्या मान लिया t, तो इसका डिफरेंशिएशन होता है बच्चों one upon x d x और ये किसके इक्वल हो जाता है dt के। चलिए इसको सॉल्व करते हैं, ध्यान से देखिए, ये बन जाएगा इंटीग्रेशन वन अपॉन, देखे भाई ये तो t बन गया और इसके साथ वाला dt बन गया, यानी ये बन जाएगा log e mod of t plus c। अब ये आपका फाइनल आंसर नहीं, आपको क्या करना है, वापस से t को कन्वर्ट करना है और जैसे t को कन्वर्ट करेंगे बन जाएगा log e T की वैल्यू रख दीजिए one plus log of x और प्लस कितना आ जाएगा सी। देखिए अभी बेसिक बेसिक क्वेश्चन जो है, जो आने के चांसेस है वो मैं सारे ले रहा हूं, फिर इसके बाद अपन थोड़े लेंदी वाले क्वेश्चन करेंगे। जल्दी से बताइए ये वाला क्या करेंगे, किसको टी मानेंगे बताइए। क्या वन प्लस लॉग एक्स को आप टी मानने का सोच रहे हैं? और अगर ये सोच रहे हैं तो बिल्कुल सही सोच रहे हैं। इसका डिफरेंशिएशन है one upon x d x और ये किसके इक्वल आ जाएगा डी टी। तो भाई देखिए यहाँ पे आपके पास कितना बन गया, ये बन जाएगा टी स्क्वायर और यहाँ पे आपके पास आ जाएगा डी टी, ये बन जाएगा t cube divide by three और प्लस सी। टी का वैल्यू रख दीजिए, ये आ जाएगा one plus log of x का होल क्यूब और डिवाइड बाय थ्री और प्लस सी। क्या ये समझ में आया? चलें आगे, आगे चलें। ये रहा अगला सवाल, बहुत प्यारा सवाल और चार नंबर में इसके आने के चांसेस है। देखें अब इसको कैसे अपन सिंप्लीफाई करने का सोच रहे हैं। यहां पे मैंने देखा बच्चों, एक तो e की पावर x है, ध्यान से सुनना, एक अपने पास क्या है e की पावर x है और ऊपर कितना है बच्चों x माइनस थ्री अपॉन में कितना है x माइनस वन का होल क्यूब और कितना है dx। अब बच्चों इसको डायरेक्ट करने से ये नहीं बन पाएगा क्योंकि यहां पे मुझे दो अलग अलग फंक्शन बनाने हैं, एक एफ एक्स और एक प्लस एफ डैश एक्स। तो भाई यहां पे मैंने क्या किया, इस थ्री की जगह लिख दिया वन प्लस टू और जैसे ही आप ये लिखेंगे ये बन जाएगा e की power x into x minus one minus two upon में x माइनस वन का होल क्यूब। इसका फायदा भी आपको समझ में आ जाएगा। इसको अलग अलग कीजिए, इसको जैसे ही आप अलग अलग करेंगे ये बन जाएगा this upon this which is equal to one upon x minus one का whole square minus two upon x minus one का क्या हो जाएगा होल क्यूब और ये बन जाएगा dx। ठीक है, अब बच्चों बताओ एफ एक्स किसको माने? अगर मैं इसको एफ एक्स मानता हूं, ध्यान से सुनना, इसको एफ एक्स मैंने बोल दिया, इसको ऊपर ले जाके लिख सकते हैं क्या x माइनस वन की पावर माइनस टू, तो इसमें एफ डैश एक्स कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपके पास minus two x minus one की होल पावर माइनस थ्री। तो दिख रहा है अगर ये एफ एक्स है तो ये क्या हो जाएगा एफ डैश एक्स, और अगर ये एफ डैश एक्स हो जाएगा तो बच्चों फॉर्मूला क्या बन गया, e की power x f of x plus f dash x and d x. क्या ये बात समझ में आ रही है? और ये वैल्यू किसके इक्वल आ जाती है, e की power x f x plus c. F x का वैल्यू फिर से रख के देखिए, जैसे ही आप रखेंगे ये वैल्यू किसके इक्वल आ जाएगा, e की power x into x minus one की होल पावर माइनस टू और प्लस सी, और इस तरीके से ये आपका फाइनल आंसर बन जाएगा। तो ये आने के चांसेस हैं, इसको स्टार मार्क कर लीजिए और इसको जब भी आपका पेपर हो इसको जरूर से रिवाइज कीजिएगा। ठीक है, चलें आगे, अगला सवाल ये रहा। चलिए बेहतरीन सवाल है, देखते हैं कैसे अपन इसको सॉल्व करने का सोच रहे हैं। ध्यान से देखना, मैंने क्या किया, देखो e की पावर x है यानी फॉर्म तो वही बनेगा, और अगर फॉर्म यही बनेगा तो ध्यान से देखिए इसको मैंने ऐसा लिख लिया E की power x into x minus one का whole square upon x square plus one का होल स्क्वायर। देखो ऐसा लिख सकते हो क्या? अब कुछ बच्चे बोलेंगे सर यहां तो वन माइनस एक्स है, आपने तो एक्स माइनस वन लिख दिया। अरे भाई सेम ही तो चीज होती है, ए का स्क्वायर या फिर माइनस ए का स्क्वायर है, वैल्यू सेम आती है। अब बच्चों अगर मैं इसमें देखूंगा तो यहां पे आप क्या कर सकते हैं, यहां पे आप लिख सकते हैं e की पावर x इंटू, ध्यान से देखें ऊपर अगर आप स्क्वायर खोलेंगे तो आ जाएगा x square plus one minus two x upon, upon में कितना आ गया एक्स स्क्वायर प्लस वन का whole square and d x. अब यही मैंने क्यों किया, क्योंकि बच्चों मैंने ये देख, देख पा रहा था कि अगर मैं इसका स्क्वायर खोलूंगा तो नीचे वाली जो टर्म है वो ऊपर मैं बना सकता हूं। अब उसका फायदा क्या हुआ, इसको अलग अलग कीजिए। जैसे आप इसको अलग अलग करेंगे तो ये आ जाएगा e की पावर x, ध्यान से देखिए इसको आप इसके साथ अलग करेंगे तो one upon x square plus one और साथ में कितना आ जाएगा minus two x upon x square plus one का होल स्क्वायर एंड डी एक्स। ठीक है, देखें भाई अब मुझे ये बताओ एफ एक्स किसको मानोगे, क्लियर है? अगर इसको आप एफ एक्स मान लेंगे तो ध्यान से देखें f x is equal to कितना है one upon x square plus one, तो ये एफ डैश एक्स क्या बन जाएगा, एफ डैश एक्स आपके पास बन जाएगा भाई, ये बन जाएगा minus one upon x square plus one का होल स्क्वायर और इसका डिफ्रेंशिएशन कितना होता है टू एक्स। क्या ये देख पा रहे हो? तो भाई ये एफ एक्स है तो ये एफ डैश एक्स हो गया और इसमें फॉर्मूला बन गया, फिर से ये फॉर्मूला बना दिया into f of x plus कितना आ गया बच्चों एफ डैश एक्स। और अगर ये बन गया तो जल्दी से मुझे ये बता दीजिए इसका आंसर क्या बनता है, e की power x into f of x plus c. तो भाई एफ एक्स का वैल्यू रख दीजिए, ये आ जाएगा e की power x into one upon x square plus one और साथ में कितना आ जाएगा प्लस सी। क्या ये समझ पा रहे हो, क्लियर है? तो, तो देखो अब इन टाइप के जितने भी सवाल है उनमें मैं एक ही काम करता हूं कि अगर मैंने e की पावर x देख लिया तो मैं दो ऐसे फंक्शन बनाना चाहता हूं जहां पे एक एफ एक्स हो और प्लस में क्या आ जाए एफ डैश एक्स। उसके लिए ही ये सारा अपन जो भी कार्यक्रम कर रहे हैं वो सब इसलिए ही कर रहे हैं, ठीक है। तो बस ये आप फॉर्म आप पहचान लीजिए और मेरा जो मकसद है कि आपका वहां पे सवाल सही हो जाए उसको भाई सफल कर दीजिए, ठीक है। चलें आगे, आगे चलें, अगला सवाल ये रहा। चलिए अब इन टाइप के सवाल आपके पास आएंगे, यहां पे पार्शियल फ्रैक्शन आपको करना होगा। अब बच्चों सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो ऊपर एक्स क्यूब नहीं है, सिर्फ एक्स स्क्वायर है और यहीं पे बच्चे मात खा जाते हैं। ध्यान से सुनना, अगर एक्स क्यूब होता तो मैं एक्स स्क्वायर को टी मानता और अगर एक्स स्क्वायर को टी मानता तो एक्स डीएक्स क्या हो जाता dt। पर यहां पे तो एक्स क्यूब है ही नहीं, तो सर हम कैसे सोचेंगे? तो ध्यान से देखें बच्चों, अपन ने क्या किया, एक्स स्क्वायर को मान लिया यू, पर एक्स स्क्वायर को अगर आपने यू माना है तो आप ये dx को चेंज मत कीजिएगा। क्यों? क्योंकि बच्चों अपने पास x नहीं है। तो उसके लिए अपन क्या करेंगे, ध्यान से देखना, इस सवाल को मैंने ऐसा लिख दिया, इस सवाल को मैंने लिख दिया, ये बन जाएगा u upon u square plus u minus two. सिर्फ मैंने इसलिए किया है ताकि मैं इसके पार्शियल फ्रैक्शन कर सकूं। और अगर आप ये काम कर पाएंगे तो ध्यान से देखिए, इसको आप ऐसा भी लिख सकते थे क्या, u अपॉन u, देखो इसके फैक्टर बन रहा है, एक फैक्टर तो वन है, है ना, तो u minus one और एक क्या आ जाएगा u plus two. क्या ये बात आप समझ पा रहे हैं? और अगर ये बात आप समझ पा रहे हैं तो ध्यान से देखिए इसके पार्शियल फ्रैक्शन क्या बनेंगे, a upon u minus one plus b upon कितना आ जाएगा u plus two. बस a और b कैलकुलेट करना सिखाया था मैंने आपको, जिन्होंने नहीं सीखा था वापस से देख लीजिए। A निकालने के लिए आप देखेंगे u minus one को जीरो कीजिए तो u का वैल्यू कितना आ जाएगा वन, और अगर u का वैल्यू अगर वन आ जाएगा तो ध्यान से देखिए इस u minus one को हटाया और u को वन रख दिया, वन रखा तो a का वैल्यू किसके इक्वल आ जाएगा वन बाई थ्री। A का वैल्यू कितना आ जाएगा वन बाई थ्री। सिमिलरली b निकालने के लिए आप क्या काम करेंगे, u की जगह माइनस टू रख देंगे, तो इसको हटाओ और u की जगह इसमें माइनस टू रखो तो ये आ जाएगा minus two upon minus three, तो b कितना आ जाएगा आपके पास टू बाई थ्री। और अगर जैसे ये काम आपने कर लिया तो ध्यान से देखिए आप बोल सकते हैं सर मैं ये नहीं लिखूंगा अब, अब मैं डायरेक्ट ये लिखूंगा। तो अगर इसका इंटीग्रेशन करना चाहते हो यानी आप इसका इंटीग्रेशन कर लीजिए, और जैसे आप इसका इंटीग्रेशन करने जाएंगे तो ये आ जाएगा one by three integration one upon u minus one d x, है ना भाई, x चेंज नहीं किया ये ध्यान रखना, minus plus two by three integration one upon u plus two d x. अब बच्चों u का वैल्यू फिर से रख दीजिए, जैसे आप u का वैल्यू रखेंगे ये आ जाएगा one by three one upon x square minus one d x और साथ में आ जाएगा टू बाई थ्री, ये आ जाएगा one upon x square plus two n d x. अब फर्दर इसके फैक्टर आप कर सकते हैं या फिर डायरेक्ट फॉर्मूला भी यूज कर सकते हैं, ठीक है, आपका जो मन है वो आप इसमें कर सकते हैं। तो ये बनेगा one by three into one by two L N, L N में आता है x minus one upon x plus one और साथ में कितना आ जाएगा प्लस सी। क्लियर है। और सिमिलरली इसका one upon x square plus a square, इसका इंटीग्रेशन क्या होता है भाई, एक तो फॉर्मूला अपन ने यूज किया x square minus a square d x, ये बनता है one upon two a L N mod x minus a upon x plus a और साथ में कितना आ जाता है प्लस सी। और दूसरा फॉर्मूला अपन यूज कर रहे हैं one upon x square plus a square d x, इसका बनता है one upon a tan inverse, tan inverse में कितना आता है एक्स अपॉन ए और प्लस कितना आ जाता है सी। तो जैसे आप इसके अंदर ये यूज करेंगे ये आ जाएगा, है ना, इस सी को अपन बाद में लगा लेंगे, प्लस प्लस में लगा दीजिए, ये आ जाएगा एक्स प्लस वन और प्लस टू बाई थ्री और ए कितना है वन बाई रूट टू, तो one upon a tan inverse, tan inverse में आ जाएगा एक्स अपॉन रूट टू और प्लस कितना आ जाएगा, देख ले। तो इसमें बच्चा गलती क्या करता है वो मैं बता देता हूं, है ना, वो क्या करता है एक्स स्क्वायर को यू रखता है और यू के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट कर देता है, वो गलत हो जाएगा, ठीक है। वो आपको इसमें ध्यान रखना है और आप इसको बिल्कुल ध्यान रख के आंसर निकाल सकते हैं, ठीक है। इसको तो सिंप्लीफाई कर लीजिएगा और ये सॉल्व हो जाएगा। चलते हैं आगे, ये रहा। अब बच्चों ये पार्शियल फ्रैक्शन का प्योर सवाल है, ठीक है। देखिए भाई पिछले साल पार्शियल फ्रैक्शन के बहुत सारे सवाल पूछे गए थे और यहाँ पे उसी टाइप का एक सवाल है, ध्यान से देखना। ये क्या गिवन है, x upon x minus one का whole square into x plus two, ये आपको गिवन है।
और अगर ये आपको गिवन है तो इसके पार्शियल फ्रैक्शन क्या बनेंगे वो पहले अपन लिख लेते हैं। बच्चों सबसे पहले है x माइनस वन, तो उसकी वजह से आप क्या लिख देंगे, a upon x minus one, फिर कितना आ जाएगा प्लस बी अपॉन इसका स्क्वायर यानी x माइनस वन का whole square plus c upon कितना आ जाएगा x प्लस टू। देख लें, मकसद है एबीसी निकालना। कैसे निकालेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करके, क्रॉस मल्टीप्लाई करके, या फिर मैंने जो आपको सिखाया था डायरेक्ट, पर इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए, उससे आपका बी भी निकल जाएगा। तो क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो बच्चों x is equal to आ जाएगा a टाइम्स ऑफ, देखें इसको क्रॉस मल्टीप्लाई किया, एक x माइनस वन कैंसिल हो गया, तो यहाँ पे आ जाएगा x minus one into x plus two plus b, यहाँ पे आ जाएगा x प्लस टू और साथ में आ जाएगा c, यहाँ पे आ जाएगा x माइनस वन का होल स्क्वायर। क्लियर है? अब एबीसी निकालने के लिए देखना मैंने क्या किया, सबसे पहले पुट किया, put x is equal to one. अब x को वन रख दीजिए इस इक्वेशन में, तो वन इज इक्वल टू ये गया, ये गया, क्या बच गया b। तो यहां पे आ जाएगा one is equal to three times of b, यानी b का वैल्यू कितना आ गया वन बाय थ्री। अब सेकंड चीज आप क्या करेंगे, x को रख देंगे माइनस टू। अब x को माइनस टू रखा तो minus two is equal to, देखें भाई माइनस टू रखा तो ये गया, ये गया, सिर्फ ये बच गया, और ये कितना बच जाएगा नाइन सी, तो c का वैल्यू कितना आ जाएगा minus two by nine. Similarly अब एक और चीज निकालनी है, अब x को जीरो रख दो, काम ही खत्म। x को जीरो रखा तो जीरो इज इक्वल टू यहां पे आ जाएगा minus two a plus two b और प्लस कितना आ जाएगा c। देखो a निकल गया, c निकल, आ, b निकल गया, c निकल गया, क्या a निकाल सकते हो? देखें भाई, तो यहां से आ जाएगा two a is equal to two b plus c, ये आ जाएगा two by three minus two by nine. तो ये टू कैंसिल हो गया, तो a का वैल्यू कितना आ गया one by three minus one by nine and which is equal to two by nine. A B C आ गया। अब क्या करोगे, अब इसमें पुट कर दो, और इसका इंटीग्रेशन तो बहुत आसान है, ठीक है। देखो अब इसका इंटीग्रेट करना था, यानी आप इसको, इसको और इसको इंटीग्रेट कर दोगे। अब डायरेक्ट लिख दें, देखो a का वैल्यू कितना था, a का वैल्यू टू बाय नाइन, तो लिख लीजिए two by nine L N, L N में आ जाएगा x माइनस वन, b का वैल्यू कितना है, ये है one by three plus one by three, इसका इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा minus one upon x minus one, और c का वैल्यू कितना है माइनस टू बाय नाइन, तो ये आ जाएगा minus two by nine L N, L N में आ जाएगा एक्स प्लस टू और प्लस कितना आ जाएगा सी। देखें भाई क्या ये बात समझ में आई, तो इसका फाइनल आंसर ये हो जाएगा, लिख लीजिए इसे। चले आगे, आगे चलते हैं, आगे चलते हैं अगले सवाल की तरफ। ये एक और फेमस सवाल है जिसका जो अगर मैंने देखा तो यार बहुत ज्यादा ये आया हुआ सवाल है, ठीक है, तो इस पर थोड़ा सा फोकस डालना। देखो ध्यान से, इस सवाल को करने के लिए मैंने क्या किया, ऊपर देखा रूट एक्स है, है ना, ऊपर कितना है रूट एक्स है, तो बच्चों मैंने इसको ऐसा लिख लिया under root of x upon A cube minus x की पावर थ्री बाई टू का होल स्क्वायर dx। अब आप बोलेंगे सर यही क्यों लिखा है आपने, उसका रीजन क्या है? उसका रीजन यह है बच्चों, अगर आप x की पावर थ्री बाई टू को t मान लें, इसको आप क्या मान लें t, तो इसका डिफरेंशिएशन होता है थ्री बाई टू एक्स की power one by two d x is equal to कितना हो जाएगा dt। और अगर ये बन जाएगा तो देखिए भाई root of x d x is equals to two by three d t ऐसा बन जाएगा। और अगर ये ऐसा बन जाएगा तो बच्चों ये सवाल क्या होगा, ध्यान से देखिए, ये बन जाएगा टू बाई थ्री, यहां पे आपके पास आ गया d t upon a cube minus t square. Clear है? अब इस ए क्यूब को भी मैंने क्या किया, ऐसा लिख दिया वन ए की पावर थ्री बाई टू का होल स्क्वायर। फॉर्मूला बताओ कौन सा लगेगा, ये फॉर्मूला लग जाएगा one upon a square minus x square का, ये बनता है वन अपॉन टू ए, है ना, वन अपॉन टू ए, और साथ में भाई इसके फैक्टर होते हैं क्या क्या होता है, देखो इसको, इसको करने के लिए ऐसा लिख लो, माइनस कॉमन निकाल के one upon x square minus a square and d x, और इसके फैक्टर बनते हैं एक्स माइनस ए और एक्स प्लस ए, और ये बनता है minus one upon two a l n, l n में आता है x minus a upon x plus a और साथ में प्लस ए। तो भाई लिख लीजिए यहाँ पे, ये बन जाएगा two by three into minus one upon two, a की जगह आ जाएगा ए की पावर थ्री बाई टू, और साथ में एल एन, एल एन में आ जाएगा t माइनस ए, ए की जगह ए की power three by two upon में t प्लस ए की पावर थ्री बाई टू, और साथ में कितना आ जाएगा प्लस सी। पर t क्या था, x की पावर थ्री बाई टू रख दीजिए, डायरेक्ट रख लेते हैं, यहाँ पे आ जाएगा x की पावर थ्री बाई टू और ये भी आ जाएगा x की पावर थ्री बाई टू, और ये आपका क्या हो जाएगा फाइनल आंसर। बस ये मेन स्टेप है इसका, ये स्टेप आपने अगर सही कर लिया तो ये सवाल आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। लिख लें इसे, लिख लें, चले चले आगे। अगला ये रहा सवाल, बेहतरीन सवाल है, देखने में बहुत आसान है और इसको करना भी आसान है अगर आपने वो स्टेप आपने आ, समझ ली। देखें साइन टू एक्स का फॉर्मूला क्या होता है, अगर आप साइन टू एक्स का फॉर्मूला लिखेंगे तो बच्चों ये बनता है sine of x plus two sine x cos x. अब इसको करने का यही स्टेप है, ध्यान से देखना। मैंने क्या किया, इसमें से साइन एक्स कॉमन निकाल दिया। अब जब आप साइन एक्स कॉमन निकालेंगे तो अंदर कितना आ जाएगा, one plus two cos x and d x. अब अब कैसे सोचेंगे इसको, तो ध्यान से देखना बच्चों, नीचे साइन एक्स है और कॉस एक्स है। अब इसको तो अपन कन्वर्ट करना बहुत मुश्किल है, पर इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। कैसे, अगर मैं ऊपर नीचे ऊपर नीचे साइन एक्स से मल्टीप्लाई कर दूं तो बच्चों ऊपर कितना आ जाएगा sine of x d x, और नीचे कितना आ जाएगा, ये बन जाएगा साइन स्क्वायर एक्स और one plus two cos x क्लियर है? अब सुनना मेरी बात बच्चों, अगर न्यूमरेटर में साइन एक्स आता है तो अपन कॉस एक्स को टी मान लेते हैं, और अगर न्यूमरेटर में कॉस एक्स आता है तो साइन एक्स को टी मान लेते हैं। तो अगर मैं आपसे पूछूँ यहाँ पे मैं किसको टी मानूं, तो आप बोलेंगे सर कॉस एक्स को टी मान लीजिए। उसका फायदा ये होगा, कॉस एक्स को अगर आप टी मानेंगे तो minus sine x d x, ये किसके इक्वल आ जाएगा, ये इक्वल आ जाएगा डी टी के। क्लियर है क्या? तो ये क्या बन जाएगा, देखें ये बन जाएगा integration minus d t upon, अब ये साइन स्क्वायर एक्स का क्या करोगे, one minus cos square x लिखोगे, और जैसे ये लिखोगे ये आ जाएगा one minus t square into one plus two t. देख लें माइनस मल्टीप्लाई करके ये सवाल ऐसा बन जाएगा, integration one upon t minus one into t plus one, और साथ में आ जाएगा वन प्लस टू टी। देख लें कैसे सोचोगे अब इसको बताओ, पार्शियल फ्रैक्शन, और पार्शियल फ्रैक्शन इसके क्या क्या बनेंगे, ये बनेंगे a upon t minus one plus b upon t plus one और साथ में plus c upon two t plus one. अब भाई ए बी सी का वैल्यू निकालना जानते हैं आप लोग, निकालिएगा, और इसको इंटीग्रेट करना तो बहुत आसान है, इंटीग्रेट करके टी का वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दो, ये आंसर हो जाएगा। बस ये ध्यान रखना, जब भी साइन कॉस में खेल खेलोगे तो भाई ऊपर अगर साइन आ रहा है तो कॉस को टी मानना है, और ऊपर अगर कॉस आ रहा है तो साइन को टी मानना है, और ये सवाल आपका बिल्कुल आसानी से हो जाएगा। चलते हैं आगे, ये रहा अगला सवाल, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है ये, ठीक है। ये तीन चार फॉर्म में आता है, देखो ये तीन चार फॉर्म कौन कौन सी हो सकती है, या ऐसा भी पूछ सकता है sine x upon sine of x minus a, है ना, ये ऐसे भी पूछ सकता है, कॉस भी हो सकता है इनकी जगह। देखें भाई ध्यान से देखना, देखो बच्चों ऊपर भी अगर आप खोल दोगे और नीचे भी आप खोल दोगे ये सवाल थोड़ा मुश्किल हो सकता है। तो उसके लिए मैंने क्या किया, नीचे नीचे वाली जो टर्म है उसके अंदर जो है x प्लस ए, इसको मैंने क्या कर दिया, t मान लिया। अब x किसके इक्वल हो जाएगा, t माइनस ए के, और dx किसके इक्वल हो जाएगा बच्चों, dt के। अब आप पूरे x को t में चेंज कर दीजिए। देखें भाई ये ऐसा होगा तो भी सेम वही काम करना है, और अगर आप ये कर देंगे तो ध्यान से देखिए यहाँ पे क्या बन जाएगा, x की जगह आपने रख दिया t माइनस ए इसके अंदर, तो ये बन जाएगा sine of t minus two a upon, upon में कितना आ जाएगा साइन ऑफ t और dt। बच्चों इसको ओपन कर दीजिए, ये बन जाएगा, क्लियर है, ऐसा बन गया। और अगर इसको आप अलग अलग कर देंगे तो अलग अलग करने पे क्या बनेगा ये देखिए, ये बन जाएगा cos two a minus sine two a और कॉट ऑफ डी टी। भाई अब तो ये सॉल्व करना मेरे को लगता है आसानी से हो जाएगा, ये कांस्टेंट है, बाहर निकालें cos टू ए और साथ में कितना आ जाएगा t, minus sine two a बाहर निकाला, इसका इंटीग्रेशन होता है एल एन साइन टी और प्लस सी। टी की जगह फिर से रख दीजिए, टी की जगह कितना रख दीजिए x प्लस ए, जैसे ही रखेंगे ये आ जाएगा x plus a times of cos two a minus sine two a और ये आ जाएगा L N sine of x plus a और साथ में कितना आ जाएगा प्लस सी। अब बच्चों एक और चीज ध्यान देना, जब इसका फाइनल आंसर आप लिखेंगे, क्योंकि ये ए को जब cos 2a से मल्टीप्लाई करेंगे वो भी एक कांस्टेंट है और उस कांस्टेंट को इसके साथ मिला के क्या कर देंगे, c1 लिख देंगे। तो इसका फाइनल आंसर, फाइनल आंसर आप इस तरीके से लिखेंगे, ध्यान से देखें, ये हो जाएगा x cos 2a minus minus sine two a और साथ में कितना है एल एन, एल एन में है sine of x plus a और प्लस कितना आ जाएगा सी। ये आपका फाइनल आंसर हो जाएगा। तो जब भी इस टाइप का फॉर्म आए आपको क्या करना है, सेम वही चीज कि नीचे वाला जो है, है ना, ये x प्लस ए को टी, इसमें क्या करते हैं x माइनस ए को टी मानते हैं, सेम वही प्रोसीजर रहता है, आंसर बिल्कुल सही आएगा। लिख लीजिए आप इसे, इसे आप लिख लीजिए। चलें आगे, देखो ये थोड़ा लेंदी चैप्टर है, ठीक है, आ, पर आ, मेरा मकसद ये रहेगा एक एक सवाल अच्छे से करवाना, ठीक है। तो थोड़ा सा पेशेंस जो है वो आप लोगों की तरफ से चाहिएगा, ठीक है। वैसे तो बहुत प्यार दिया है आप लोगों ने, ठीक है, क्योंकि देखो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं देखो पेशेंस जो होता है वो बहुत मुश्किल से आता है बच्चों में, ठीक है। और इंटीग्रेशन जो है वो सबसे लंबा चैप्टर है, अगर आप अपनी पूरी ट्वेल्थ की बुक उठा के देखेंगे तो यार पेशेंस जो है ना इस चैप्टर में चाहिए होता है, ठीक है। आपको नहीं हमें भी चाहिए होता है पढ़ाने के लिए, क्योंकि देखो एक एक फॉर्म जो है वो इंपॉर्टेंट है। अब उसमें से भी अपन निकालना कि यार ये ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो ज्यादा मुश्किल होता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट सवाल ये रहा, इंपॉर्टेंट फॉर्म। यहाँ पे इस सवाल जो है डेफिनेट में भी बनता है और इनडेफिनेट में भी बनता है। यहाँ पे अगर आप लिमिट लगाएंगे, इस टाइप का सवाल आपके NCERT की जो मिसलिनियस एक्सरसाइज है उसमें भी है, ठीक है, और जो एग्जाम्पलर है उसमें भी एक सवाल दे रखा है, ध्यान से सुनना। इसका पहले मैं आपको मेथड सिखाता हूं और पहचानना सिखाता हूं ये सवाल ऐसे ही कैसे बनाएंगे, ध्यान से देखना बच्चों। नीचे क्या आ रहा है इसमें साइन टू एक्स, ठीक है, नीचे क्या आ रहा है साइन टू एक्स। अब ध्यान से सुनना, फॉर्म समझना। अगर मैं साइन टू एक्स की बात करूं तो बच्चों अगर आप sine of x plus cos of x इसका होल स्क्वायर निकालेंगे तो ये किसके इक्वल आएगा, देखो sine square x plus cos square x वो होता है वन, तो लिख लीजिए one plus two sine x cos x, ये बन जाएगा साइन टू एक्स। और सिमिलरली अगर मैं आपसे बोलूं sine x minus cos x का होल स्क्वायर निकाल दीजिए तो ये किसके इक्वल आ जाएगा one minus sine two x के आ जाएगा। तो भाई ध्यान से सुनना, अगर साइन टू एक्स मुझे गिवन है और मैं sine x plus cos x बनाना चाहता हूं, पहला फॉर्मूला, और अगर मैं sine x minus cos x बनाना चाहता हूं तो दूसरा फॉर्मूला। क्लियर है। अब अब यहां पे आप देखेंगे ऊपर क्या है sine x plus cos x, ध्यान से सुनना, अगर ऊपर sine x plus cos x है तो आपको क्या करना है, sine of x minus cos of x को टी मानना है। और अगर ऊपर sine x minus cos x है तो उसमें क्या करोगे, sine x plus cos x को टी मान लोगे, मतलब उसका अपोजिट, ठीक है। तो अगर आप यहां पे इस सवाल को पहले सिंप्लीफाई करते हैं, देखें ऊपर क्या है आपके पास, sine of x plus cos of x, और नीचे नीचे आपके पास क्या बना हुआ है, नीचे बना हुआ है नाइन प्लस सिक्सटीन। अब बच्चों साइन टू एक्स को कन्वर्ट करना है, किसमें करना है, sine x minus cos x में, क्लियर है। तो इसको आप लिख सकते हैं one minus sine x minus cos x का होल स्क्वायर dx। क्या करोगे, sine x minus cos x को टी माना, इसका डिफ्रेंशिएशन आप करोगे तो यहां से आ जाएगा cos of x plus sine of x dx, ये किसके इक्वल आ जाएगा, dt के। करें भाई इस सवाल को सॉल्व करें तो ऊपर तो आ जाएगा dt upon 16 plus nine twenty five minus sixteen t square हो गया। अब देखना भाई, अब मैंने सेकंड स्टेप में क्या किया, सेकंड स्टेप में इसमें से 16 कॉमन निकाल लिया, 16 क्या किया, कॉमन निकाल लिया, ये बन जाएगा one upon five upon four का होल स्क्वायर माइनस टी का होल स्क्वायर dt। अब बताएं क्या ये फॉर्म आप पहचान पा रहे हैं, one upon a square minus x square, क्या दे रखा है, one upon a square minus x square and d x. और बच्चों इसका इंटीग्रेशन आप निकाल सकते हैं, ठीक है। देखो इसमें तो सीधे सीधे मैं यही बोलता हूँ, माइनस कॉमन निकालो, ये बन जाएगा x square minus a square d x, इसके फैक्टर कर दो तो आ जाएगा one upon two a l n x minus a upon x plus a, और प्लस कितना आता है सी। ये माइनस इधर लाओगे तो ये दोनों रिवर्स भी हो जाते हैं, ठीक है। तो ये आपके पास बन जाएगा one upon sixteen, one upon sixteen into minus one upon two a, two a five by two, और साथ में आ जाएगा l n t minus a upon t plus a और साथ में प्लस सी, है ना, ए फाइव बाई फोर है। इस तरीके से आप लिख लेना, टी का वैल्यू फिर से सब्स्टिट्यूट कर देना आपका फाइनल आंसर। पर देखो ये ये मेरा आ, मकसद नहीं था ये सिखाना, मेरा मकसद क्या था, ये सिखाना। ये फॉर्म कैसे पहचानोगे भाई, अगर ऊपर sine x plus cos x है तो किसको टी मानोगे, sine x minus cos x को, और अगर ऊपर sine x minus cos x है तो किसको टी मानोगे, sine x plus cos x को, इस तरीके से, ठीक है। और ये ये दो फॉर्मूलाज जो हैं इनकी हेल्प से आप हमेशा एक दूसरे को कन्वर्ट कर सकते हो। इसे लिख लें, इसे जल्दी से लिख लें आप। चलें आगे, आगे चलते हैं। अगला सवाल ये रहा, देखो e की पावर x है, कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे, पहली लाइन में आप फॉर्मूला लिख दीजिए, e की power x into f of x plus f dash x. ये फॉर्मूले से मेरा पूरा इस बार उम्मीद है सवाल आने का, देखते हैं आता है या नहीं आता है। ई की power x f x plus c, देखो उम्मीद है पर ये गारंटी नहीं है कि इसी फॉर्मूले से आएगा, पर अपन इसकी प्रैक्टिस अच्छे से कर सकते हैं। ध्यान से देखें, ये बनेगा आपके पास इंटीग्रेशन ऑफ ई की पावर एक्स इंटू इंटू में भाई ये दे रखा है one plus sine x upon, भाई ये इसको लिख दिया one plus cos x, cos x का फॉर्मूला आप यूज कर सकते हैं two cos square x by two minus one, इससे माइनस वन जो है वो कैंसिल हो जाएगा ना, ये वन हट जाएगा, तो ये बन जाएगा two cos square x by two d x. और बच्चों इस साइन एक्स को मैंने ऐसा लिख दिया two sine x by two and cos x by two. अब इसको अलग अलग करो, इसको अलग अलग करो तो भाई ये आपका क्या बनेगा, ई की पावर एक्स इंटू, देखो एक तो बन जाएगा one by two secant square x by two, और ये इसके साथ करोगे तो कॉस से कॉस एक गया, टू से टू गया, तो टेन एक्स बाई टू आ जाएगा। अब भाई बताएं किसको एफ एक्स मानेंगे और एफ डैश एक्स क्या बन जाएगा, तो इसका फाइनल आंसर बनेगा, क्या ये समझ में आ रहा है? लिख लें इसे, इसे लिख लें, लिख लिया। चलें आगे, आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं इस सवाल की। देखें बच्चों, ये जो सवाल होते हैं इन टाइप के सवालों में अपन यूज करते हैं बाई पार्ट्स। सबसे पहले आपको मैं बाई पार्ट्स रिवाइज करवा देता हूं। मानिए आपके पास दो फंक्शन है, एक u है और एक v है, ठीक है। तो इसमें आप बाई पार्ट्स लगा सकते हैं, प्रोडक्ट में होते हैं फंक्शन। क्या करते हैं भाई, u integration of v minus whole integration u का डिफरेंशिएशन और integration of v and dx, इस तरीके से आप इसको सॉल्व करते हैं। बच्चों देखो यहां पे u और v किस तरीके से डिवाइड डिसाइड करते हैं, ध्यान से सुनना। अगर आप पहले रूल से चलें तो I L A T E, I मतलब इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, L मतलब लॉगरिथमिक फंक्शन, A मतलब एल्जेब्रिक फंक्शन, T मतलब ट्रिग्नोमेट्रिक और E मतलब एक्सपोनेंशियल, और इस हिसाब से आप चलते हैं। देखो I इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, इनका इंटीग्रेशन सबसे मुश्किल होता है, ठीक है। तो अपन जब v डिसाइड करेंगे तो v कैसे डिसाइड करेंगे, अपन v डिसाइड करेंगे नीचे से, ठीक है। तो अगर आप यहां पे देखेंगे बच्चों, ये कौन है, I, और a है ये एल्जेब्रिक, ठीक है। तो आप किस तरीके से डिसाइड करेंगे किसका इंटीग्रेशन आसान है, तो आप बोलेंगे सर टेन इनवर्स एक्स का मुश्किल है, तो आप उसको v नहीं लेंगे, ठीक है। आप v किसको ले लेंगे, इसको। तो बच्चों ये u हो गया और ये आपका क्या हो गया, v। अब इसका इंटीग्रेशन कर दीजिए तो क्या बनेगा, ध्यान से देखिए, टेन इनवर्स एक्स को छोड़ा, इसका इंटीग्रेशन होता है x cube by three minus whole integration tan inverse x का डिफरेंशिएशन ये होता है one upon one plus x square, और यहां पे कितना आ जाएगा x cube divide by three and d x. अब देखो इसका इंटीग्रेशन आसानी से हो जाएगा, कैसे कर लोगे भाई, ध्यान से देखना। इसको आप लिख सकते हैं x cube by three tan inverse x है ना, और minus one by three integration. देखो इसको मैंने ऐसा लिख दिया, x cube plus x minus x divide by x square plus one and d x. अब ऐसा ही क्यों लिखा, क्योंकि बच्चों इन दोनों में से x कॉमन निकालोगे तो x, x square plus one आ जाएगा। तो ध्यान से देखिए ये कितना आ जाएगा, x cube divide by three tan inverse x minus one by three, इसमें से x निकाल लीजिए और plus one by three integration x upon x square plus one and d x. बच्चों टू से मल्टीप्लाई किया, टू से डिवाइड कर दिया। अब देखो इसका इंटीग्रेशन आसान है, ये बन जाएगा x cube divide by three tan inverse x minus x square by six plus one by six, ठीक है बच्चों। अगर नीचे वाले को टी बोलोगे ऊपर डी टी है, यानी ये बन जाएगा l n x square plus one और प्लस कितना आ जाएगा सी, और इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं यूवी फंक्शन मान के इजीली, ठीक है। चलें आगे, आगे चलते हैं। अगला सवाल ये रहा, बेहतरीन सवाल, गारंटी दे रहा हूं, इसको आप आ, देख लेना, जहां भी आप देखोगे लोग बाई पार्ट से सिखाते हैं, मैं एक नया मेथड सिखाता हूं, ठीक है, रौनक सर का स्पेशल जो मैंने अपने टाइम पे देखा था और सीखा था, ध्यान से देखना। मेनली आप अगर इसका सॉल्यूशन देखोगे कहीं भी, लोग वन से मल्टीप्लाई करके इसको अलग अलग करके बाई पार्ट्स लगाते हैं, इसमें आप फॉर्मूला भी यूज कर सकते हैं, ध्यान से देखना बच्चों। मैंने इसमें क्या किया, लॉग एक्स को टी माना, बहुत प्यारा सॉल्यूशन है, देखना लॉग एक्स को क्या मान लिया, टी। तो बच्चों इसका डिफरेंशिएशन यानी one upon x d x किसके इक्वल हो गया, डी टी के इक्वल हो गया। बच्चों यहां से अगर आप ई देखोगे, यहां से एक्स अगर निकालना चाहो तो एक्स क्या ई की पावर टी आ जाएगा, क्या आ जाएगा। अब ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना मैं क्या बोलना चाह रहा हूं। अगर x e की पावर t आ गया, यानी आप one upon x d x को क्या रख देंगे, dt। यानी आप ये भी बोल सकते हैं तो सर dx की जगह कितना आ जाएगा, x dt, और x को रख सकते हैं e की पावर t dt। ध्यान से सुन, dx की जगह क्या रख दिया, e की पावर t dt। अब इस क्वेश्चन को देखें, i is equal to क्या दे रखा है, integration log of log x, ठीक है ना। तो भाई log x की जगह क्या रख दिया, t, यानी ये बन जाएगा log of t, और साथ में कितना आ जाएगा one upon t square, one upon कितना आ जाएगा टी स्क्वायर, और बच्चों dx की जगह कितना आ जाएगा, e की पावर t dt। ध्यान से सुनना, और बहुत प्यारा कंसेप्ट यहां पे बनता जा रहा है बच्चों। अब यहां पे e की पावर t आ गया तो मेरे दिमाग में एक जो फॉर्म बन रही है वो है e की power x f x plus f dash x. अगर मैं log t का डिफरेंशिएशन देखूं वो वन बाई टी होता है, कितना होता है, वन बाई टी। तो मैंने क्या किया, ध्यान से सुनना, log t था इसमें वन बाई टी ऐड कर दिया, वन बाई टी को क्या कर दिया, ऐड। और वन बाई टी अगर ऐड किया है तो आप क्या करेंगे, वन बाई टी को सब्ट्रैक्ट भी करेंगे और वन बाई टी स्क्वायर आपको एक गिवन अलग से है और dt ऐसा।
देख लें। अब बच्चों अगर मैं इसको एफ एक्स बोलूं तो ये एफ डैश एक्स है, और इसमें अगर मैं इसको एफ एक्स बोलूं तो ये एफ डैश एक्स है, है ना। तो भाई इस, इस वाले का इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा, ई की पावर टी लॉग टी, और इसका इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा, ई की पावर टी, इसको मैंने एफ एक्स बोला, ये एफ डैश एक्स है तो माइनस वन बाई टी, और प्लस कितना आ गया सी। भाई ई की पावर टी कॉमन निकाल लें, अंदर आ जाएगा log of t minus one by t और प्लस कितना आ गया सी। भाई अब देखें ध्यान से, ई की पावर टी की जगह एक्स रख दीजिए, ये आ जाएगा x multiply log t, log t, तो टी की जगह आप लॉग एक्स रख दें तो ये बन जाएगा log e log e x, और माइनस टी की जगह आपने रख दिया लॉग ई एक्स, तो minus one upon log e x और प्लस कितना आ गया सी। ये सॉल्व हो गया। देख लीजिए कितना प्यारा कंसेप्ट है। यहाँ पे अपन ने जो फॉर्मूला सीखा था वो यूज भी कर लिया, ठीक है। तो ये बहुत प्यारा है, आप इसको अच्छे से कीजिए, और ये आपके मिसलिनियस जो एक्सरसाइज है उसका सवाल है, ठीक है। हाँ हाँ उससे भी कर सकते हैं, बाई पार्ट से इसको वन से मल्टीप्लाई करके वो बनता वैसे ही है, पर अपन एक स्टैंडर्ड और मस्त तरीके से करेंगे तो आपका जो एग्जामिनर है वो ज्यादा इंप्रेस होगा, ठीक है। चलें आगे, आगे चलें, अगला ये रहा, ये भी आपका मिसलिनियस का सवाल है और इसके आने के चांसेस भी ज्यादा है। देखिए बच्चों इस सवाल को किस तरीके से आप प्रोसीड कर सकते हैं। यहाँ पे बच्चों हमेशा याद रखना, जब भी इस टाइप का फॉर्म हो one minus x upon one plus x, ठीक है, तो यहाँ पे अपन क्या करते हैं, एक्स को रख देते हैं कॉस टू थीटा। क्या रख देते हैं, एक्स को कॉस टू थीटा। पर यहाँ पे बच्चों अंडर रूट एक्स है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप अंडर रूट ऑफ एक्स को क्या रख दीजिए, कॉस टू थीटा। क्या रख देंगे, अंडर रूट ऑफ एक्स को कॉस टू थीटा। तो भाई इसका डिफरेंशिएशन हो जाएगा one upon two times of under root x d x, ये किसके इक्वल हो जाएगा, ये हो जाएगा साइन टू थीटा और माइनस टू और डी थीटा, इस तरीके से, ठीक है। अब बच्चों पूरी इक्वेशन को अपन कन्वर्ट कर देते हैं, ध्यान से सुनना। यहाँ पे ये बन जाएगा integration under root, under root में आ जाएगा one minus cos two theta upon one plus cos two theta, और dx की जगह कितना आ जाएगा, इसको इधर ले गए minus four under root x की जगह लिख देंगे cos two theta sine two theta और डी थीटा। अब देखें भाई इसको सिंप्लीफाई करते हैं। कॉस टू थीटा का आपको फॉर्मूला पता ही है, कॉस टू थीटा का फॉर्मूला होता है two cos square theta minus one, और इसको आप one minus two sine square theta भी लिख सकते हैं। आप दोनों फॉर्मूला जैसे यूज करेंगे, ध्यान से देखें बच्चों, one minus cos two theta को आप लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, two sine square theta upon two cos square theta और multiply minus four cos two theta को ऐसे रहने दीजिए, इसको लिख दीजिए two sine theta and cos theta. अब उसका फायदा देखना, फायदा क्या होगा बच्चों, अगर इस टू से टू को कैंसिल करेंगे, कॉस स्क्वायर को बाहर लाएंगे तो कॉस थीटा आएगा, वो इसके साथ कैंसिल हो जाएगा, हो जाएगा। और इसको बाहर लाएंगे तो साइन थीटा इसके साथ कन्वर्ट होके आप लिख सकते हैं minus eight under root sine square theta cos two theta and d theta.
क्या ये बात समझ में आ रही है? अब बच्चों फिर से देखना, यहां से साइन स्क्वायर थीटा को आप क्या लिख सकते हैं, साइन स्क्वायर थीटा को लिख सकते हैं one minus cos two theta divide by two. रख दीजिए, देखें भाई ये बन जाएगा माइनस एट माइनस एट, इसकी जगह लिख दिया one minus cos two theta divide by two into cos theta, cos two theta d theta, ये टू से ये आ जाएगा माइनस फोर। बच्चों इसको अंदर मल्टीप्लाई करके आप ऐसा भी लिख सकते थे, क्या लिख सकते थे, minus four integration cos two theta minus cos square two theta and d theta. क्या अब ये तुमसे सॉल्व हो जाएगा इजीली? देखें भाई ये बन जाएगा माइनस फोर, इसका integration sine of two theta divide by two, और ये प्लस फोर इंटीग्रेशन ये आ जाएगा cos square two theta d theta. बच्चों कॉस स्क्वायर थीटा को one plus cos two theta divide by two रख के ये फिर फर्दर सिंप्लीफाई होगा और ये आंसर आ जाएगा। तो ये एक लंबा सवाल है, ठीक है, हाँ हाँ नो डाउट चार या छह नंबर में आ सकता है, पर आप ये देखिए इसका फॉर्म क्या बनेगा। अगर आप ये चीज पहचानते हैं one minus x upon one plus x या फिर one plus x upon one minus x हो तो एक्स को कॉस टू थीटा रखते हैं। अगर ये आप जानते हैं तो ये सवाल आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं। इसको फर्दर आप सिंप्लीफाई कर लीजिएगा, इसका आंसर आपके पास आ जाएगा। चलते हैं आगे, आगे चलते हैं बच्चों इस टाइप का, ये बहुत प्यारा सवाल है, ये फिर से पार्शियल फ्रैक्शन का सवाल है, पर यहां पे फिर से बच्चा गलती क्या करता है, एक्स स्क्वायर को टी मान के इस dx को dt में कन्वर्ट करता है। नहीं करना, क्या नहीं करना, सुनना मेरी बात। क्या करोगे बच्चों, ये बन जाएगा t upon t plus one multiply t plus four. इसको आप पार्शियल फ्रैक्शन कर दो और फिर उस पार्शियल फ्रैक्शन को x में कन्वर्ट करके इंटीग्रेट करो, तो भाई इसका पार्शियल फ्रैक्शन क्या बन जाएगा, a upon t plus one और साथ में कितना आ जाएगा b upon t plus four. बच्चों a और b कैसे निकालेंगे बताइए, a और b को किस तरीके से निकालेंगे, t माइनस वन रखेंगे इसको हटा के, तो a का वैल्यू कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा minus one by three. Similarly b निकालना है तो माइनस फोर रख दीजिए, तो माइनस फोर डिवाइड बाय कितना आएगा, है ना भाई, माइनस फोर रखा, इसको तो हटा दिया, नीचे आ जाएगा माइनस थ्री, तो ये आ जाएगा फोर बाय थ्री। तो बच्चों अब ये सवाल मेरे पास क्या बन गया, ये सवाल बन गया इंटीग्रेशन a का value minus one by three और वन अपॉन टी, टी की जगह एक्स स्क्वायर लिख दीजिए तो x square plus one and d x, और साथ में plus four by three integration one upon x square plus four and d x. बच्चों फॉर्मूला आपको पता ही है, इसका इंटीग्रेशन होता है one upon a tan inverse x upon a, तो ये आ जाएगा टेन इनवर्स एक्स और ये आ जाएगा four by three one upon a tan inverse कितना आ जाएगा एक्स अपॉन टू और प्लस कितना आ जाएगा सी। अब फर्दर इसको आप सॉल्व करके आंसर निकाल सकते हैं। तो बस ये ये इसमें मेन मेन स्टेप क्या था, मेन स्टेप ये था कि देखो यहां पे सिर्फ तुम्हें ललचा रहा है, पर अगर x cube होता तो x स्क्वायर को t मान लेता, पर यहां पे सिर्फ x स्क्वायर है तो अपन को इसको डायरेक्ट पार्शियल फ्रैक्शन करके और x स्क्वायर में ही इंटीग्रेट करना पड़ेगा, ठीक है। ऐसा सवाल मैंने एक पहले भी करवाया था। चलते हैं आगे, ये एक और मिसलिनियस का तुम्हारा सवाल है, ध्यान से देखना। इस सवाल को सॉल्व करने से पहले मैं आपको एक प्रॉपर्टी बता देता हूं। अगर बच्चों साइन इनवर्स एक्स है, plus cos inverse x है, ये किसके इक्वल होता है, ये इक्वल होता है बच्चों पाई बाय टू के, है ना। एक्स कहां से कहां तक होता है, माइनस वन से वन तक में। अब बच्चों यहाँ पे रूट एक्स है तो कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे भी रूट एक्स है, तो sine inverse something plus cos inverse something अगर वो जीरो से वन के बीच में तो ये भी कितना होगा, पाई बाई टू होगा। अब ध्यान से देखना, यहाँ पे अपन क्या कर सकते हैं, इसको ऐसा लिख सकते हैं, नीचे तो बच्चों कितना आ गया पाई बाई टू, और बच्चों ऊपर साइन इनवर्स एक्स है, इसको मैंने और फर्दर लिख सकता हूं, यहां से साइन इनवर्स एक्स को लिख सकते हैं pi by two minus cos inverse, तो ये हो जाएगा two times of cos inverse under root x, और ये कितना आ गया dx। बच्चों इसको अलग अलग कर दीजिए तो ये बन जाएगा integration one minus four upon pi cos inverse under root x, cos inverse root x और कितना आ गया dx, और इसको सिंप्लीफाई करना है, ये आ जाएगा x minus four by pi integration cos inverse under root x and dx। इसको कैसे करेंगे देखना भाई, ध्यान से सुनना। इसको करने के लिए मैं क्या करता हूं, वन से मल्टीप्लाई कर देता हूं और फिर बाईपास लगाता हूं। तो भाई देखना ये बन जाएगा x minus four upon pi into, ध्यान से देखें, cos inverse under root x को छोड़ा, वन का इंटीग्रेशन होता है x माइनस होल इंटीग्रेशन, इसका डिफरेंशिएशन हो जाएगा बच्चों one upon under root one minus x into इसका इंटीग्रेशन ये, इसका डिफरेंशिएशन ये और इसका इंटीग्रेशन ये, और ये आ जाएगा dx। अब भाई इसको फर्दर सिंप्लीफाई करना है तो ध्यान से देखें, ध्यान से देखना अपन और क्या सॉल्व कर सकते हैं। ये तो इससे मल्टीप्लाई होके अलग बन जाएगा, ये बन जाएगा आपके पास x x minus four upon pi, x minus four upon pi multiply, ये आ जाएगा x cos inverse under root x, ठीक है। और देखो माइनस माइनस प्लस हो गया है ना, इसको अपन क्या कर देते हैं प्लस, प्लस बच्चों ये बन जाएगा integration of x upon under root one minus x and d. अब इसको कैसे सॉल्व करें, तो कुछ भी मत करो, वन माइनस एक्स को रख दो t square, one minus x को क्या रख दिया बच्चों टी स्क्वायर, यानी dx किसके इक्वल हो जाएगा minus two t d t, ठीक है। अब जैसे ही आप ये काम करेंगे, ध्यान से देखें, ये बन जाएगा x minus four upon pi x cos inverse under root x plus, ध्यान से देखें x की जगह लिख सकते हैं वन माइनस टी स्क्वायर और वन माइनस एक्स ये लिख दिया t, और ये बन जाएगा minus two t d t. अब ये t से t गया, हो जाएगा अब सॉल्व। अब सॉल्व हो जाएगा, ये t के रिस्पेक्ट में करके t का वैल्यू फिर से रख दीजिएगा और ये सिंप्लीफाई होके आपका आंसर आ जाएगा। ये आपका फिर से एक और बेहतरीन सवाल है, ठीक है। आपके NCERT के जितने मेन मेन सवाल है सारे मैंने आपके इसमें कवर कर लिए हैं, ठीक है। तो देख सकते हैं, और एग्जाम्पलर में उससे मिलते जुलते थे, ठीक है। तो जो जो अलग था वो मैंने इसमें ले लिया है, क्लियर है। चलें आगे, अगला सवाल ये रहा, बहुत प्यारा सवाल, एक और मजेदार सवाल, ठीक है। देखो ये तीन तरीके से सवाल आ सकता है, एक तो सिर्फ ये आ जाए तो उसमें आप टेन एक्स को टी स्क्वायर रख के सॉल्व करना, ये आ जाए तो कॉट एक्स को टी स्क्वायर रख के सॉल्व करना, पर अगर ये दोनों साथ में आए तो या तो अलग अलग करके सॉल्व करो या फिर एक और मस्त मेथड है, ध्यान से सुने, इसको साइन एक्स और कॉस एक्स में चेंज कर लीजिए। जैसे आप इसको साइन एक्स और कॉस एक्स में चेंज करेंगे, यह आ जाएगा Cos of x upon sine of x plus under root यहां आ जाएगा sine x upon cos x. और बच्चों इसका क्या कर दीजिए आप एलसीएम ले लीजिए, इसका आप एलसीएम ले लीजिए, तो इसका एलसीएम कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा under root of sine x cos x और ऊपर आ जाएगा sine x plus cos x. याद करो अभी मैंने आपको बताया था, अगर ऊपर sine x plus cos x आए तो किसको टी माना जाता है, किसको? हाँ बहुत ही बढ़िया। आप क्या करेंगे sir, sine x minus cos x को क्या मान लेंगे, टी, तो इसका डिफरेंशिएशन हो जाएगा cos x plus sine x and d x. ये किसके इक्वल आ जाएगा, dt के। और अगर ये dt के इक्वल आ जाएगा बच्चों, देखो ध्यान से, यहां पे मैंने टू से रूट टू से मल्टीप्लाई किया और टू से डिवाइड भी कर दिया, क्योंकि ये साइन टू एक्स बन गया। और याद करो अगर आप इसको टी बोल रहे हो तो sine x minus cos x का होल स्क्वायर, भाई ये क्या बनता है, ये बनता है one minus two sine x and cos x. या बनता है या नहीं बनता? और अगर ये बनता है तो क्या आप इसको सब्स्टिट्यूट कर सकते हो, और सब्स्टिट्यूट कर सकते हो तो ये हो जाएगा टू, ये बन जाएगा sine x plus cos x. और देखें भाई नीचे क्या बन जाएगा, अंडर रूट में, अंडर रूट में इसकी जगह लिख लेंगे आप one minus sine x minus cos x का whole square and d x. अब भाई इसको कैसे सॉल्व करेंगे बताएं जल्दी से। ये बन जाएगा अंडर रूट टू, ये आ जाएगा d t one upon under root one minus t square and d t. इसका इंटीग्रेशन हो जाएगा साइन इनवर्स टी और प्लस सी। टी का वैल्यू आप रख दीजिए, टी का वैल्यू जैसे ही आप ये रखेंगे आ जाएगा under root two sine inverse, जल्दी से बताएं, ये आ जाएगा sine x minus cos x और प्लस कितना आ जाएगा सी। इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हैं। लिख लें आप इसे, इसे लिख लें। मस्त सवाल था, बेहतरीन सवाल था और मजेदार सवाल था। चलें आगे, आगे चलें। नेक्स्ट इज दिस। अब बात करते हैं डेफिनेट इंटीग्रेशन की। डेफिनेट इंटीग्रेशन में अगर आप देखेंगे सबसे मेजरली अगर दो नंबर या इस चार से कम का जो भी सवाल पूछा जाएगा वो उसमें ये वाली जो फॉर्म है वो बन रही है। ये फॉर्म क्या है मैं फिर से आपको रिवाइज करवा देता हूं। माइनस ए से लेकर ए बच्चों f of x d x, इसका वैल्यू दो तरीके से निकाला जाता है। एक तो हो जाता है ये two times of integration zero से a f of x d x और एक इसका आंसर हो जाता है जीरो। कब कब होता है? अगर एफ एक्स ऑड है, अगर if f x is odd तो इसका आंसर क्या आ जाता है जीरो। पर अगर एफ एक्स इवन है तो आप इसको टू टाइम्स कर देते हैं, एफ एक्स इज इवन। अगर एफ एक्स इवन है तो इसका आंसर क्या आ जाता है टू टाइम्स ऑफ दिस, ठीक है ना, मतलब वो सिमेट्रिक हो जाता है वाई एक्सिस के अबाउट, तो ये टू टाइम्स हो जाता है। और अगर ऑड है तो इसका आंसर डायरेक्ट क्या आ जाता है जीरो। चलिए अब यहां पे आप देखेंगे ऑड और इवन तो जानते हो ना, हाँ ये भी लिख लो, if f x is odd तो ये पता कैसे करते हैं, अगर x की जगह माइनस एक्स डालते हैं तो माइनस बाहर आ जाता है, और अगर एफ एक्स इवन है, if f x is even, if f x is even, यानी एफ ऑफ माइनस एक्स ये एफ एक्स के बराबर ही हो जाता है। इससे आप पता कर लेते हैं। चलिए अब ये वाला सवाल है, ये बेहतरीन सवाल, देखते हैं कैसे सॉल्व होता है। बच्चों लिमिट अगर देखूं तो वो माइनस पाई बाई टू से कहां तक है, पाई बाई टू तक, और ये कितना दे रखा है, एक्स क्यूब प्लस, मैंने अलग अलग कर दिया, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, ये हो जाएगा बच्चों x cos x plus minus pi by two से पाई बाई टू, ये हो जाएगा टेन की पावर फाइव एक्स, और ये आ जाएगा माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू और वन डी एक्स, सब पे डी एक्स लगा देना है ना, ये डी एक्स। अब ध्यान से देखना, अगर मैं एक्स क्यूब की बात करूं, एफ एक्स क्यूब, तो ये वाली प्रॉपर्टी फॉलो करेगा, एक ऑड फंक्शन है, और अगर ऑड फंक्शन होता है तो इसका आंसर कितना होता है, जीरो, यानी आप इसको डायरेक्ट कितना लिख सकते हैं, जीरो। क्यों लिख लेना, if f x is odd then this is zero. अब ये बताओ ये ऑड है या इवन है, तो कॉस जो है, है ना भाई, कॉस ऑफ माइनस एक्स, ये कॉस एक्स के बराबर ही होता है, ये किसके बराबर होता है, कॉस एक्स से, तो इसका माइनस तो गया, पर ये x जो बचा इसका माइनस आ जाएगा, इसकी वजह से ये भी ऑड हो गया और ये भी कितना हो गया, जीरो। टेन की पावर फाइव एक्स है, ये भी ऑड फंक्शन है, यानी आपके पास सिर्फ कितना सा बच गया, ये बच गया माइनस पाई बाई टू से लेकर पाई बाई टू और वन डी एक्स। और बच्चों वन का इंटीग्रेशन एक्स होता है तो ये हो जाएगा माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, और इसका सॉल्यूशन आ जाएगा pi by two minus times of minus pi by two, यानी इसका फाइनल आंसर कितना हो जाएगा, पाई। अब देखो इसने चार दे रखे, इसकी जगह सौ भी दे दे वो, हाँ आप सॉल्व कर लेना, बस क्या करना, जो ऑड वाली टर्म्स है ना उसको कैंसिल आउट करते जाओ और आंसर निकालते जाओ। क्या ये कंसेप्ट समझ में आया है ना? हाउ इज द जोश, जोश हाई रखना भाई अपना, है ना। थोड़ा सा लंबा चैप्टर है, कल से बहुत आसान चैप्टर आने वाले हैं। चलते हैं आगे अगले सवाल की तरफ। ये रहा, अब ध्यान से देखें, बेहतरीन सवाल। यहां पे एक जो प्रॉपर्टी यूज होती है विच इज किंग्स रूल, जो अपन ने वन शॉट में देखा था, मैं फिर से याद करवा देता हूं। ये देखें, ए से लेकर b f of x d x जो होता है वो किसके इक्वल आता है, इंटीग्रेशन ए से b f of a plus b minus x and d x. ये वाली प्रॉपर्टी अपन इसमें यूज कर सकते हैं। बच्चों ए का वैल्यू जीरो है और बी का वैल्यू कितना है, पाई बाई टू। चलिए इसको सॉल्व करते हैं, ध्यान से देखें बच्चों, इसको मैंने क्या बोल दिया, I, I is equal to क्या दे रखा है, जीरो से लेकर पाई बाई टू। ध्यान से देखना, लॉग लॉग बेस में ई, और यहां पे है four plus three sine x upon, upon में कितना है four plus three cos x, और साथ में कितना आ जाएगा बच्चों डी एक्स। इसमें मैंने ये वाली प्रॉपर्टी यूज कर दी। अब बच्चों ए का वैल्यू जीरो है और बी का वैल्यू कितना है, पाई बाई टू। अगर आप ए का वैल्यू जीरो और बी का वैल्यू पाई बाई टू रखेंगे तो आप क्या बोलेंगे, सर ए प्लस बी कितना हो जाएगा, पाई बाई टू हो जाएगा। और अगर a plus b pi by two हो जाएगा तो भाई मुझे जल्दी से बता दीजिए Sine pi by two minus x ये किसके इक्वल होता है, कॉस एक्स के इक्वल होता है, और cos of pi by two minus x ये किसके इक्वल होता है, ये साइन एक्स के इक्वल होता है। और आप जैसे ये काम करेंगे आपका आंसर बिल्कुल आसानी से आ जाएगा। ये बन जाएगा जीरो से लेकर pi by two log base में ई, और यहाँ पे आ जाएगा four plus three sine of a plus b pi by two है तो यहाँ पे आ जाएगा pi by two minus x upon four plus three, ये आ जाएगा cos of pi by two minus x. अब भाई जल्दी से इसको चेंज कर दीजिए, तो i is equal to कितना आ गया, जीरो से pi by two log base में e, और ये आ जाएगा four plus three cos x और अपॉन में कितना आ जाएगा four plus three sine x और कितना आ गया dx। समझ रहे हैं? अब बच्चों इसको मैंने बोल दिया फर्स्ट इक्वेशन। अब देखना एक और चीज है, अगर आप इन दोनों को रिवर्स करेंगे, मतलब log a अपॉन b है, ये होता है minus times of log b upon, ठीक है। अगर आप इन दोनों को रिवर्स करेंगे तो एक माइनस साइन आता है, तो अगर आप इन दोनों को रिवर्स कर देंगे तो बच्चों इसको क्या लिख देंगे, जीरो से पाई बाई टू, और देखो ये ऊपर और ये नीचे, तो ये बन जाएगा log e four plus three sine x upon four plus three cos x. और बच्चों ये जो शक्ल है, ये शक्ल को आपने आई बोला था, यानी आई को चालू करते हुए i is equal to कितना आ गया माइनस आई, यानी इसको इधर लाए तो टू आई किसके इक्वल आ गया जीरो, यानी आई कितना आ गया जीरो। इस टाइप का सवाल इंपॉर्टेंट है और इस टाइप का सवाल तुम्हें आना भी चाहिए। तो देखो जब भी इस टाइप का सवाल आए आप ये प्रॉपर्टी यूज कर सकते हैं, बहुत मेन प्रॉपर्टी है, किंग्स रूल इसे कहते हैं, ये प्रॉपर्टी अपन देख चुके हैं। और यहाँ पे जैसे मैंने लगाया फिर से मैंने आई बना के इसको कितना बोल दिया जीरो। जल्दी से इसे लिख लीजिए। चलें आगे, आगे चलें अगले सवाल की तरफ। ये रहा बेहतरीन सवाल एक और, क्या बोला गया है, बिल्कुल बेसिक सवाल जो है, i is equal to minus pi by four से लेकर पाई बाय फोर है ना, और साथ में कितना दे रखा है one plus one cos two x and d x. बच्चों cos टू एक्स का फॉर्मूला लगा दीजिए, तो i is equal to आ जाएगा माइनस पाई बाय फोर से लेकर pi by four one upon cos two x का फॉर्मूला लगाया तो ये आ जाएगा two cos square x minus one, तो इससे कैंसिल हो जाएगा और ये dx बन जाएगा, ये बन जाएगा one by two integration secant square x d x from minus pi by four से लेकर पाई बाय फोर। जल्दी से आंखें बंद कीजिए और बताइए सीकेंट स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन कितना होता है, क्या टेन एक्स होता है क्या? और अगर ये टेन एक्स होता है तो भाई ये लिमिट कहां से कहां तक है, माइनस पाई बाय फोर से पाई बाय फोर तक। लगा दीजिए one by two, tan pi by four one, tan minus pi by four minus one, तो ये आ जाएगा one by two times of two which is equal to one. दो नंबर में ये सवाल आ सकता है, इसे आप इजीली कर भी सकते हैं। चलें अगला सवाल ये रहा, बेहतरीन एक और मजेदार सवाल है, ये आपकी बुक में एमसीक्यू के रूप में दे रखा है, ठीक है। आपको इसका वैल्यू निकालना है। बच्चों एक अपन आईटीएफ में आपने एक फॉर्मूला पढ़ा हो तो नहीं पढ़ा हो तो देख लीजिए, tan inverse x minus tan inverse y, इसका फॉर्मूला बता सकते हैं क्या बनता है, tan inverse x minus y upon one plus x y, ये बनता है या नहीं बनता है? और अगर ये फॉर्मूला आपको पता है, ठीक है, और अगर यहां पे प्लस होता है तो यहां पे प्लस आता है और यहां पे क्या आ जाता है माइनस।
हो जाता है। और यहाँ माइनस होता है तो यहाँ माइनस और यहाँ प्लस, इस तरीके से। अब बच्चों देखना ध्यान से, यहाँ पे इस सवाल को करने के लिए मैंने क्या किया, इसको ब्रेक किया। कैसे लिखा मैंने, टेन इनवर्स, ध्यान से देखना, इसको लिख दिया मैंने x plus x minus one. यही क्यों लिखा, क्योंकि बच्चों इन दोनों का प्रोडक्ट आप देखोगे तो नीचे दिख रहा है, तो यहाँ पे a plus b upon one minus x into x minus one, इस तरीके से मैंने इसको लिख दिया। देख लो सबको समझ में आया क्या, देख लो इस वाली चीज को अपन ऐसा लिख सकते हैं। और इसको जैसे ही आप अलग अलग करेंगे ये बनेगा i is equal to zero से लेकर वन, एक तो बन जाएगा भाई tan इनवर्स x, एक बन जाएगा जीरो से वन, एक बन जाएगा tan inverse of x minus one and d x. अभी मैंने एक फॉर्मूला पढ़ाया था आपको, क्या फॉर्मूला था, इंटीग्रेशन a से b f of x d x, ये किसके इक्वल आता है, ये इक्वल आता है इंटीग्रेशन a से b f of a plus b minus x and d x. तो ये वाली चीज आप इसके अंदर यूज कर लें, जैसे यूज करेंगे ध्यान से देखना, i is equal to zero से लेकर वन, ये आ गया बच्चों tan inverse x d x plus integration zero से वन, a plus b one है तो x की जगह आप लिख लेंगे a plus b minus x, और यहां पे कितना आ जाएगा ये, ये इससे कैंसिल। बच्चों tan inverse minus x, tan inverse minus x को आप क्या माइनस टेन इनवर्स एक्स लिख सकते हैं, और जैसे ये लिख सकते हैं तो भाई यहां पे लिखिए, ये आ जाएगा i is equal to zero से वन, भाई जल्दी से tan inverse x minus zero से वन, ये आ जाएगा tan inverse x and d x, ये इससे कैंसिल हो गया तो i का वैल्यू किसके इक्वल आ गया जीरो, आपका आंसर आ जाएगा इसमें जीरो। लिख लीजिए इसे। तो आईटीएफ एक बेहतरीन प्रॉपर्टी यूज करते हुए इस टाइप का सवाल भी ये पूछ सकता है, ठीक है। चले आगे, आगे चलते हैं अगले सवाल की तरफ। ये रहा भाई, ये ये आपके लिए प्रॉपर्टी बेस्ड सवाल है पूरा, ठीक है। अगर ये गिवन है f of a plus b minus x है ना, ये गिवन है आपको कि ये एफ एक्स के बराबर है, आप भाई इसका वैल्यू निकाल लें। बच्चों देखो ध्यान से देखना, अगर किसी भी फंक्शन के आगे एक्स आ रहा है तो अपना मकसद होता है उस एक्स को हटाना। अपना मकसद क्या होता है, उस एक्स को हटाना। बच्चों इसको मैंने क्या बोल दिया, i, i is equal to integration a से लेकर b, ये हो जाएगा x multiply f of x। अब इसमें मैंने वही रूल लगा दिया, कौन सा रूल, कि भाई इंटीग्रेशन a से b f of x dx is equal to कितना होता है, इंटीग्रेशन a से लेकर b f of a plus b minus x and dx। ये होता है या नहीं होता? और अगर ये होता है तो आप क्या कर सकते हैं, ये प्रॉपर्टी इसमें लगा सकते हैं, इंटीग्रेशन a से b, x की जगह लिख दीजिए a plus b minus x, और यहां कितना आ जाएगा f of a plus b minus x and d x। आपको कुछ गिवन है, आपको ये गिवन है कि ये वाली वैल्यू जो है वो एक एफ एक्स के बराबर है, तो i is equal to कितना कर देंगे, a से लेकर b a plus b, a plus b minus x, और यहां पे इसकी जगह फिर से कितना लिख दिया एफ एक्स। क्या ये बात सबको समझ में आई? बच्चों ये भी आपको i given था, और ये भी आपको i गिवन है, आप दोनों को ऐड कर दीजिए। उस ऐड करने से फायदा क्या होगा, ये जो x है ना वो हट जाएगा, और जैसे ही हटेगा ये बन जाएगा two of i is equal to integration a से लेकर b। देखें भाई एफ एक्स दोनों में कॉमन है तो आपने एफ एक्स को क्या कर दिया, कॉमन निकाल दिया, और अंदर आ जाएगा a plus b minus x और प्लस एक्स और डी एक्स, ये इससे कैंसिल हो गया। अब a प्लस बी कांस्टेंट है, इसको आप बाहर निकाल दीजिए तो i is equal to कितना आ जाएगा, a plus b divide by two integration a से लेकर b f of x and d x। इसमें चार ऑप्शन दिए हुए थे, आपको बस मैच करना था, ये इसका आंसर हो जाता। तो इस टाइप का जब भी सवाल आए, देखो ये प्रॉपर्टी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी आपको बहुत अच्छे से प्रैक्टिस भी करनी है। चलें आगे, अगला सवाल ये रहा, करें एक आसान सवाल, ये सिर्फ वार्म अप के लिए है, ठीक है। करें भाई, इसका इंटीग्रेशन कितना होगा, one upon a tan inverse, tan inverse में x अपॉन ए। लिमिट कहां से कहां तक है बच्चों, वन से लेकर थ्री तक। मैं गुजारिश करता हूं हर एक बच्चे से इसका आंसर बता दे भाई। थ्री रखें, ये आ जाएगा वन बाई थ्री, ये आ जाएगा tan inverse one, tan inverse one minus tan inverse कितना आ जाएगा वन बाई थ्री। ये तो पाई बाय फोर होता है, इसको ऐसे ही रहने दीजिए, ठीक है, इसको ऐसे ही रहने दीजिए। चलें चलें अगले सवाल की तरफ, ये रहा, करें भाई इस सवाल को। ये सवाल लेने का एक मकसद है, पता है ये है आसान, पर कई बच्चों को लिमिट चेंज करना नहीं आता, इसलिए मैंने ये सवाल लिया है। ध्यान से देखना, I is equal to क्या गिवन है आपको, इंटीग्रेशन जीरो से लेकर वन एक्स मल्टीप्लाई ई की power x square and d x. सबसे पहले तो ये बताओ किसको टी माना जाए, तो आप बोलोगे सर यहां एक्स स्क्वायर आ रहा है, तो आप एक्स स्क्वायर को क्या रख दीजिए, टी। अब एक्स स्क्वायर को टी रखा तो टू एक्स डी एक्स किसके इक्वल आ गया बच्चों, डी टी के इक्वल आ गया। तो I is equal to कितना हो गया, जब आप x को जीरो रखेंगे तो t जीरो आ जाएगा, जब आप x को वन रखेंगे तो t कितना आ जाएगा, वन। अब बच्चों x dx की जगह आप रख सकते हैं e की पावर t और dt डिवाइड बाय टू। अब इसका इंटीग्रेशन वन बाई टू ये हो जाएगा e की पावर t फ्रॉम जीरो से वन, ये आ जाएगा बच्चों one by two e minus one, ये इसका फाइनल आंसर। इसमें तो लिमिट पे इतना फर्क पड़ा नहीं, पर कई सवालों में आपकी जो लिमिट्स है वो भी चेंज हो जाती है। चलें आगे, आगे चलते हैं अगले सवाल की तरफ। आपको a का वैल्यू बताना है अगर this is equal to this है। अब देखें भाई इसका इंटीग्रेशन होगा one upon a tan inverse x upon a. Limit कहां से कहां तक है, लिमिट है बच्चों जीरो से लेकर a is equal to pi by eight. भाई रख दीजिए, ये आ जाएगा one by two tan inverse, a का वैल्यू टू है, है ना, ये टू है, तो यहां पे आ जाएगा a by two is equal to pi by eight. ये इससे बच्चों कैंसिल हो गया, पाई बाय फोर आ गया, टेन को उधर ले जाओ तो a by two is equal to tan pi by four. Comment box तुम्हारा है, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना इसमें ए का वैल्यू कितना आएगा। देखते हैं कितने बच्चे इसको कर पाते हैं, वैसे तो सभी कर लेंगे। चलें आगे, अब चलते हैं कुछ बेहतरीन सवालों की तरफ जहां पे बच्चे बहुत ज्यादा गलती करते हैं, ठीक है। देखें पहला सवाल ये रहा, ये सवाल बोलता है वन से लेकर थ्री और mod of x minus one, mod of x minus two and mod of x minus three. देखिए इस टाइप के सवाल जब भी आपके पास आए आपको क्या काम करना है, ध्यान से सुनना। सबसे पहली चीज, आप इन तीनों को ब्रेक करके अलग अलग लिख लीजिए। वन से लेकर थ्री ये बन जाएगा mod of x minus one and d x plus one से लेकर थ्री यहां पे आप क्या कर दीजिए x minus two d x plus इसको लिख दीजिए, इसको क्या लिख दीजिए वन से लेकर three mod x minus three and d x. देखिए एक ब्रह्मास्त्र बताता हूं जिसमें आपको ब्रेक करने की ज्यादा जरूरत नहीं पड़ेगी। आप क्या किया, किया कीजिए इसमें, भाई इसके अंदर क्या है x minus वन, तो एक काम करना x minus one को आप क्या कर देना t रख देना, तो dx किसके इक्वल आ जाएगा बच्चों dt के इक्वल आ जाएगा। ब्रह्मास्त्र है क्योंकि बच्चों को बहुत डाउट आता है किसका मॉड प्लस के साथ खुलेगा किसका माइनस के साथ, और इससे आपकी कैलकुलेशन भी बहुत आसान होगी। ध्यान से देखें भाई dx किसके इक्वल आ गया dt के, तो भाई x को वन रखिए, वन रखेंगे तो t कितना आ जाएगा जीरो, और जब x को थ्री रखा तो t कितना आ जाएगा टू, और यहां पे मॉड ऑफ कितना आ जाएगा t and dt। इस वाले में, इस वाले में किसको t रखेंगे x minus two. अगर x minus two को u रख देना, t मत रखना, t रख चुके हो तो x minus two को क्या कर देना u। तो dx किसके इक्वल आ जाएगा बच्चों du के इक्वल आ जाएगा, तो ये बन जाएगा प्लस, प्लस में कितना बन जाएगा ये बन जाएगा इंटीग्रेशन, भाई वन रखा तो माइनस वन से लेकर वन, ये बन जाएगा mod of u du plus इसमें क्या करोगे x minus three इसको आपने p रख दिया तो dx किसके इक्वल आ गया dp के इक्वल आ गया, तो ये बन जाएगा इंटीग्रेशन माइनस टू है ना, और थ्री रखा तो जीरो, ये बन जाएगा मॉड ऑफ p dp। अब देखिए अब कितना आसान है ये, अगर मैं बोलूं जीरो से टू में ये मॉड पॉजिटिव के साथ खुलेगा या नेगेटिव के साथ, आप बोलोगे सर पॉजिटिव, तो ये बन जाएगा इंटीग्रेशन जीरो से लेकर two t d t plus, अब भाई माइनस वन से वन है तो ये जीरो के ऊपर जीरो बनता है, तो इसको आप ब्रेक कर लीजिए माइनस वन से जीरो, और माइनस वन से जीरो में u नेगेटिव है तो ये मॉड नेगेटिव के साथ खुलेगा, तो यहां आ जाएगा minus u d u plus zero से वन है ना भाई, इसको ब्रेक कर लिया माइनस वन से जीरो प्लस जीरो से वन, तो माइनस वन से जीरो में तो नेगेटिव और जीरो से वन में u पॉजिटिव है तो ये बन जाएगा u d u plus देखो माइनस टू से जीरो में ये नेगेटिव है तो ये नेगेटिव के साथ खोल दीजिए, माइनस टू से जीरो ये बन जाएगा माइनस पी डी पी। अब बच्चों इसका कैलकुलेशन देखो चुटके बजा के करते हैं, ये बन जाएगा t square by two from zero से लेकर टू, ये बन जाएगा minus u square divide by two from minus one से zero plus u square divide by two from zero से one plus minus p square by two from minus two से जीरो। अब भाई वैल्यू रख दीजिए, टू रखा तो बच्चों इसका आंसर कितना आ जाएगा four by two which is equal to two minus zero plus जीरो रखा तो ये जीरो आ गया और माइनस वन रखा तो ये वन बाई टू है ना, ये आ जाएगा zero minus of minus one by two. Similarly बच्चों इसके अंदर जब आपने वन रखा तो वन बाई टू आ गया और जीरो पे कितना आ गया, जीरो। प्लस प्लस देखें जीरो रखने पे जीरो आएगा, माइनस माइनस टू रखने पे माइनस टू आ जाएगा। अब तो इसको सॉल्व कर सकते हैं, दो दूनी चार और प्लस वन फाइव। इससे आपकी कैलकुलेशन आसान ही होगी। अगर आप इसको क्या करें, ब्रेक करें, देखो वैसे भी कर सकते हो, वन से लेकर थ्री में ये पॉजिटिव है, इसको ब्रेक, पर इसको आप ब्रेक करोगे इसका इंटीग्रेशन वहां पे मुश्किल हो जाएगा। और अगर इंटीग्रेशन, क्योंकि देखो एक तो x माइनस टू आएगा, एक टू माइनस एक्स आएगा, वो वो तुम वहां पे उलझ जाओगे, ठीक है। तो हमेशा ये काम किया कीजिए, आपका आंसर हमेशा ही सही आएगा। अगर सिर्फ यहाँ पे लीनियर है तो ये काम आप इजीली कर सकते हैं। इसे लिख लो, लिख लिया भाई, चले आगे, आगे चलते हैं अगले सवाल की। ये उसी उसी फॉर्म का सवाल है, ठीक है। देखें भाई, इस सवाल में आपसे बोला गया इसको इवेल्युएट करना है आपको। अब बच्चों ध्यान से देखना, इन टाइप के सवाल में आप एक काम जो कर सकते हैं विच इज आप अंदर वाली क्वांटिटी इसको जीरो कर दीजिए, x cube minus x is equal to zero. अब जैसे ही आप ये काम करेंगे आपको पता चल जाएगा x into x square minus one is equal to zero. तो यहां से आ जाएगा x into x minus one into x plus one and this is equal to zero. तो x के तीन वैल्यूज आ जाएंगे, ये वैल्यूज हैं, एक तो माइनस वन, एक आ जाएगा जीरो और एक आ जाएगा वन। अब बच्चों ध्यान से सुनना, अगर अगर मैं सिर्फ इस वाले फंक्शन की बात करूं, इस वाले फंक्शन की अगर मैं बात करूं, अगर मैं इसमें बात करूं वन से बड़ी कोई भी वैल्यू रखता हूं, वन से बड़ी टू रख दो, टू जैसे ही रखोगे ये वैल्यू पॉजिटिव आएगी या नेगेटिव आएगी, ये वैल्यू आएगी पॉजिटिव, यहां पे लगा दो पॉजिटिव। और अगर ये पॉजिटिव है तो भाई वेवी कर्व मेथड से नेगेटिव है ना, या फिर आप ऐसे नहीं समझ पा रहे हो तो जीरो से वन के बीच का कोई वैल्यू ले लो, तो ये नेगेटिव आ गया, जीरो से यहां तक की वैल्यू पॉजिटिव और ये नेगेटिव, इस तरीके से। अब बच्चों अपन इस इस फंक्शन को ब्रेक करते हैं, सबसे पहले माइनस वन से चालू करते हैं, माइनस वन से कहां तक चलेंगे, जीरो। बच्चों माइनस वन से जीरो तक में अगर मैं आपसे बात करूं, अंदर वाली वैल्यू क्या है, पॉजिटिव, तो ये मॉड पॉजिटिव के साथ खुलेगा या नेगेटिव के साथ? आप बोलोगे सर ये खुल जाएगा पॉजिटिव के साथ, यहां आ जाएगा x cube minus x and d x plus plus. अब बच्चों जीरो से लेकर कहां तक चलेंगे आप, वन तक, जीरो से वन तक में ये वैल्यू नेगेटिव, और अगर ये वैल्यू नेगेटिव है तो ये मॉड नेगेटिव के साथ खुलेगा, प्लस वन से लेकर टू, बच्चों वन से टू तक में ये फिर से पॉजिटिव है तो यहां कितना आ जाएगा x cube minus x and d x. क्या इसको आप सिंप्लीफाई कर सकते हैं, इजीली इंटीग्रेट करके वैल्यू डाल सकते हैं और आंसर निकाल सकते हैं। करिएगा इसे, इसे आंसर बताइएगा मुझे, कमेंट बॉक्स तुम्हारा है फिर से कि भाई इसका आंसर क्या आ रहा है। चलते हैं आगे अगले टाइप के सवालों में। ये सवाल देखिए बच्चों, इस टाइप का सवाल जब भी आए, जब यहाँ पे साइन इनवर्स एक्स और ये है, आप इसमें एक्स को कुछ रखने का सोचिए। बच्चों अगर मैं इसमें x को साइन थीटा रख देता हूं, x को क्या रख दिया, साइन थीटा, तो dx किसके इक्वल हो जाएगा, यहां पे आ जाएगा cos theta and d theta. इसका फायदा देखना, अब बच्चों अगर x की लिमिट जीरो है तो भाई यहाँ पे कितना आ जाएगा जीरो, और x अगर वन बाय रूट टू है तो ये कितना आ जाएगा पाई बाय फोर। यहाँ पे आ जाएगा sine inverse of sine theta upon, upon में कितना हो जाएगा one minus x square which is one minus sine square theta, और इसकी होल पावर कितनी आ जाएगी थ्री बाई टू, और dx की जगह आ जाएगा cos theta and d theta. इसको सिंप्लीफाई करते हैं बच्चों, ये आ जाएगा जीरो से लेकर पाई बाय फोर, ये आ जाएगा theta upon one minus sine square theta, cos square theta होता है तो यहाँ पे आ जाएगा कॉस की पावर थ्री थीटा मल्टीप्लाई, ठीक है, ये इससे कैंसिल हो जाएगा, कॉस स्क्वायर थीटा आ जाएगा, और ये ऊपर ले जाओगे तो आ जाएगा इंटीग्रेशन जीरो से pi by four theta into secant square theta और डी थीटा। अब इसका इंटीग्रेशन बाय पार्ट से कर लेंगे आप, थीटा को छोड़ा, सीकेंट स्क्वायर थीटा का integration tan theta minus all integration, इसका डिफरेंशिएशन बच्चों वन है और टेन थीटा यहाँ पे आपके पास आ जाएगा और डी थीटा, ये बन जाएगा थीटा टेन थीटा माइनस ये होता है L N secant theta, from कहां से कहां तक, जीरो से लेकर पाई बाय फोर। क्या लिमिट डाल के आंसर निकाल सकते हो, बताइएगा इसका आंसर किसके इक्वल आ रहा है। चलें आगे, आगे चलते हैं, अगले बात करते हैं इस टाइप का सवाल। देखिए देखिए बच्चों, जब भी साइन स्क्वायर एक्स हो या साइन एक्स और कॉस एक्स हो और लिमिट जीरो से पाई बाई टू, बच्चों इसमें क्या होता है, साइन कॉस में चेंज हो जाता है, कॉस साइन में चेंज हो जाता है। कौन सी प्रॉपर्टी आप लगाते हैं, आप बोलेंगे सर ए से b f x g x ये किसके इक्वल आता है, ए से b f of a plus b minus x and d, ये दोनों बराबर आते हैं, ठीक है। तो अगर मैं इसको आई बोल देता हूं, किसको आई बोला, I is equal to integration zero से पाई बाई टू, यहां पे आपके पास क्या है, sine square x d x upon sine of x plus cos of x. अब आपने ये प्रॉपर्टी लगाई तो आई वापिस से किसके इक्वल आ जाएगा, ये आ जाएगा जीरो से पाई बाई टू, है ना भाई, ये बन जाएगा sine pi by two minus x which is cos x, तो यहां आ जाएगा cos square x upon, upon में कितना आ जाएगा साइन एक्स प्लस कितना आ जाएगा कॉस एक्स, ठीक है, सेम वही रहेगा, ये कॉस प्लस साइन ही बनेगा। इन दोनों को आप ऐड कर दीजिए तो टू आई किसके इक्वल आ जाएगा, जल्दी से बताइए, जीरो से पाई बाई टू, दोनों का डिनोमिनेटर सेम है sine x plus cos x, और ऊपर कितना आ जाएगा sine square x plus cos square x, ये कितना होता है sine square x plus cos square x कितना होता है वन। तो ये सवाल तो इजीली सॉल्व हो जाएगा। कैसे करोगे बताओ जरा, कैसे सोचो, तो भाई two I is equal to कितना हो गया, जीरो से लेकर पाई बाई टू, ध्यान से देखना, one upon sine of x plus cos of x and d x. बच्चों इसमें मैंने क्या किया, रूट टू से मल्टीप्लाई भी कर दिया और रूट टू से डिवाइड भी कर दिया। ये काम क्यों किया, यह काम अपन ने इसलिए किया है क्योंकि बच्चों ये ऐसा बन जाएगा two I is equal to one by root two integration zero से लेकर पाई बाई टू, इसको अपन लिख सकते हैं sine x plus pi by four, क्या लिख दिया, x plus pi by four. और ये सवाल ऐसा बन गया two I is equal to one by root two integration of zero से लेकर पाई बाय जीरो से लेकर कितना आ गया पाई बाय टू, जीरो से पाई बाय टू, और वन अपॉन साइन क्या होता है कॉसेक, तो ये आ जाएगा cosec of x plus pi by four and d x. क्या इसका इंटीग्रेशन तुम लोग जानते हो, L N of cosec x minus cot x, और जैसे इंटीग्रेशन जानते हो लिमिट डाल के क्या इसका वैल्यू निकाल सकते हो। तो बच्चों जब भी नीचे इस फॉर्म का बने a sine x plus b cos x, तो आपको पता है क्या करते हैं, under root a square plus b square से मल्टीप्लाई डिवाइड करके साइन ए प्लस बी के फॉर्मूले में कन्वर्ट करके उसको सॉल्व करके इस तरीके से आप आंसर निकाल सकते हैं। आप सॉल्व कीजिएगा, इसका फाइनल आंसर ये इसके इक्वल आ जाता है। कर लोगे ना ये भाई, इसका इंटीग्रेशन करके लिमिट डालनी है। चलते हैं आगे, इस टाइप के सवाल जो भी है। अब बताइए कैसे सोचूंगा मैं, बताइए ऊपर क्या आ रहा है sine x plus cos x, क्या आ रहा है sine x plus cos x, तो क्या किया जाए जल्दी से बताओ। Sine x minus cos x को सर टी मान लिया जाए, देखते ही हमें समझ में आ गया, क्योंकि अगर मैं इसका डिफरेंशिएशन करता हूं वो cos x plus sine x dx, ये किसके इक्वल आ जाएगा, ये इक्वल टू आ जाएगा dt के। अब ये साइन टू एक्स तो आप चुटकी बजा के कन्वर्ट कर लेंगे, क्या बोलेंगे sir sine x minus cos x का जो होल स्क्वायर होता है ना, ये किसके इक्वल होता है, one minus sine two x के, होता है या नहीं होता। और अगर ये होता है, इस सवाल को आप इस तरीके से लिख सकते हैं, पाई बाई सिक्स से लेकर पाई बाई थ्री, ऊपर आ जाएगा sine of x plus cos x, और नीचे कितना आ जाएगा अंडर रूट, अंडर रूट में कितना आ जाएगा भाई साइन टू एक्स की जगह लिख दिया one minus sine x minus cos x का क्या हो जाएगा होल स्क्वायर और dx। इसको अगर टी बोला, ध्यान से देखें किसको टी बोला, इस वाली क्वांटिटी को, तो I is equal to कितना आएगा, अगर आप इसके अंदर पाई बाय सिक्स रखते हैं, कितना रखते हैं पाई बाय सिक्स, तो वन माइनस बताइए, और जब पाई बाय थ्री रखोगे ये root three minus one by कितना आ जाएगा two, one upon under root one minus कितना हो गया टी स्क्वायर डी टी, ये कितना बन जाएगा बताए भाई, ये ये इसका इंटीग्रेशन साइन इनवर्स टी आ जाएगा, और लिमिट आपको पता ही है कहां से कहां तक है, one minus root three divide by two से root three minus one divide by two, तो ये बन जाएगा sine inverse under root three minus one divide by two, और ये भी बच्चों माइनस लिखेंगे sine inverse one minus root three divide by two, इसमें से माइनस कॉमन निकालेंगे तो ये टू टाइम्स आ जाएगा sine inverse under root three minus one by two. ये तो देखो कैलकुलेशन, मेन मुझे सिखाना ये मेथड था, ठीक है। तो अब अब तुम्हें समझ में आ जाएगा इस टाइप का जब भी सवाल आए आपको क्या काम करना है। लिख लीजिए इसे, इसे लिख लीजिए। चलें आगे, आगे चलते हैं। बहुत प्यारा सवाल है, इस पे स्टार मार्क कर लेना। देखें भाई ये सवाल, ये सवाल में अपन प्रॉपर्टी यूज करेंगे ए से b f x d x, है ना भाई, वो बनती है ना ए से लेकर b f of x d x, ये किसके इक्वल आता है, ए से लेकर b f of a plus b minus x d x, ये प्रॉपर्टी अपन यूज करने वाले हैं। देखें इस वाली क्वांटिटी को मैंने आई बोल दिया, तो I is equal to हो जाएगा जीरो से लेकर पाई बाय फोर लॉग, लॉग में कितना आ गया बच्चों वन प्लस टेन एक्स, and dx. अब प्रॉपर्टी यूज कीजिए, जैसे आप आई लिखेंगे ये हो जाएगा जीरो से लेकर पाई बाय फोर, ये आ जाएगा लॉग बेस में e one plus ten, ten में कितना आ जाएगा a plus b minus x which is pi by four minus x, और ये हो जाएगा dx। बच्चों टेन ए माइनस बी का फॉर्मूला बता दीजिए, मैं यहां लिख देता हूं। टेन ए माइनस बी का फॉर्मूला कितना होगा, ये बनेगा tan a minus tan b, tan a minus tan b upon one plus tan a tan b, upon one plus tan a tan b. अब जैसे आप ये फॉर्मूला इसमें यूज करेंगे ये बनेगा i is equal to zero से लेकर पाई बाय फोर, ये बन जाएगा लॉग e वन प्लस, देखें tan a, tan pi by four one होता है, तो बच्चों ये आ जाएगा one minus tan x upon one plus tan x and d x. बच्चों इसका एलसीएम ले लो, अब तो आप एलसीएम जैसे ही लोगे आएगा जीरो से लेकर पाई बाय फोर लॉग बेस में ही ऊपर देखना, यहाँ पे तो वन प्लस टेन एक्स और ऊपर आ जाएगा बच्चों one plus tan x plus one minus tan x, ये टेन एक्स से टेन एक्स कैंसिल हो गया, तो भाई ये किसके इक्वल आ गया, जीरो से पाई बाय फोर, यहां आ जाएगा log e two upon one plus tan x and d x. अब बच्चों उसको और फर्दर सिंप्लीफाई करते हैं, ये वैल्यू आई के इक्वल थी तो i is equal to हो जाएगा जीरो से लेकर पाई बाय फोर। ध्यान से देखें लॉग ए अपॉन बी को आप log a minus log b लिख सकते हैं, तो लिख लीजिए, ये आ जाएगा लॉग टू माइनस जीरो से पाई बाय फोर, यहां लिख दिया log e one plus tan x. ये शक्ल तुम्हें देखी देखी लग रही है क्या, ये स, यही तो सवाल था, तो यही तो अपन ने आई बोला था। और अगर इसको मैं आई लिख देता हूं, इसको इधर लाया तो two i is equal to log two बाहर निकाला, यहां आ जाएगा जीरो से pi by four one d x. अरे इसका इंटीग्रेशन करना आता है सबको, ये हो जाएगा pi by four log two और यहां से आई कितना आ जाएगा pi by eight and log two. बहुत प्यारा सवाल है ये, वापिस से जिसको आई मानते हैं वो वापिस से आई बन के सॉल्व हो जाता है। कर लो इसे, इसे जल्दी से कर लो और आंसर बता दो। चलें आगे, आगे चलें अगले सवाल की तरफ। एक और बेहतरीन सवाल, ध्यान से देखें, ये सवाल बहुत प्यारा है, ठीक है, और इसको आप समझने का तरीका समझे, है ना, किस तरीके से अपन इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं। बच्चों अगर मैं यहां पे ध्यान से देखूं साइन टू थीटा है ना, जीरो से लेकर कितना है पाई बाय फोर, ध्यान से देखना two sine theta and cos theta, और अपॉन में कितना है, अपॉन में है साइन की power four theta plus cos की power four theta and d theta. देखो ऊपर पावर कितनी है दो, एक इसकी एक इसकी, और नीचे पावर कितनी है चार, यानी डिफरेंस कितने का है दो। बच्चों जब भी ट्रिग्नोमेट्री में डिफरेंस दो का होना, आप एक काम कर सकते हैं, उसको पूरी इक्वेशन को टेन में चेंज कर लीजिए। किस में चेंज कर लीजिए, टेन में। टेन में चेंज करने के लिए अपन ने क्या किया, डिवाइड किया, divide numerator and denominator by cos की पावर फोर थीटा। अब इसका फायदा क्या होगा, ध्यान से देखें भाई, ये i is equal to कितना आ गया, इंटीग्रेशन जीरो से लेकर पाई बाय फोर, ये आ जाएगा two sine theta cos theta upon, upon कितना आ गया, इसको मैंने लिख दिया कॉस की पावर फोर थीटा अपॉन, यहां आ जाएगा साइन की power four theta plus cos की power four theta upon cos की पावर फोर थीटा और डी थीटा। बच्चों इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ध्यान से देखें, एक कॉस इससे कैंसिल होके कितना आ जाएगा कॉस क्यूब थीटा। अब इसमें से एक कॉस इसके साथ लेकर साइन अपॉन कॉस कितना हो गया टेन, तो भाई यहां पे ऊपर बन जाएगा टू टेन थीटा, कितना आ गया टू टेन थीटा, और कॉस स्क्वायर बचा उसको सीकेंट स्क्वायर थीटा लिख दिया और नीचे आ जाएगा टेन की power four theta plus one. देख लो, और अपन अगर ये देख पा रहे हैं लिमिट कहां से कहां तक है, जीरो से लेकर पाई बाय फोर, और यहां कितना आ गया डी थीटा। अब बच्चों देखो ध्यान से सुनना, अब एक और चीज अगर तुम ऑब्जर्व कर पाओ, ये टेन स्क्वायर थीटा का डिफरेंशिएशन है, तो अब मैंने क्या किया, इसके अंदर टेन स्क्वायर थीटा को टी मान लिया, तो two tan theta into secant square theta d theta, ये किसके इक्वल आ गया डी टी के, और अगर ये डी टी के इक्वल आ गया तो बच्चों आई कितना हो गया, देखो जीरो रखोगे तो जीरो, पाई बाय फोर रखोगे तो one, one upon one plus t square d t. अरे ये तो एक चिंदी सवाल हो गया, और इसका आंसर किसके इक्वल आ जाएगा पाई बाय फोर के, है ना भाई, ये टेन इनवर्स टी हो गया, वन रखोगे तो टेन इनवर्स वन कितना हो जाएगा ये, है ना, तुम लिख लेना उसको पूरा, इसका आंसर कितना आ जाएगा पाई बाय फोर। तो ये बहुत प्यारा टाइप का सवाल है, इसमें दो फॉर्म और बनते हैं, वन अपॉन साइन की पावर फोर प्लस कॉस की पावर फोर, तो वो जो ऊपर वन है ना उसको sine square plus cos square करके सेम यही प्रोसीजर आप अपना सकते हैं। चलें आगे, आगे चलते हैं, अगली बात करते हैं, ये रहा सवाल। अब बच्चों देखो एक स्टैंडर्ड टाइप के सवाल आते हैं जहां पे फंक्शन के आगे एक्स होता है, मैंने पहले भी बात की थी। जब भी ऐसा हो आप कौन सी प्रॉपर्टी यूज करेंगे, ए से लेकर b f of x d x जो होता है वो किसके इक्वल होता है, ए से लेकर b f of a plus b minus x. ये क्यों यूज करेंगे, उसका रीजन सुनना। उसका रीजन ये है बच्चों, अपने को ये एक्स हटाने का है, अपन को क्या हटाने का है, ये एक्स, और ये जैसे ही आप एक्स हटाएंगे आपका सवाल बहुत आसान हो जाएगा। अब बच्चों इसको मैंने आई बोल दिया, तो I is equal to क्या हो गया, इंटीग्रेशन जीरो से लेकर पाई, यहां पे हो गया x sine x upon, upon में कितना हो गया one plus cos square x and d x. अब देखिए भाई इसमें मैंने ये वाला फॉर्मूला लगाया तो I is equal to हो जाएगा जीरो से लेकर पाई, यहां पे आ जाएगा बच्चों pi minus x into sine of कितना आ जाएगा pi minus x upon one plus cos of pi minus x, और कितना हो जाएगा इसका होल स्क्वायर dx। बच्चों इसको सॉल्व कीजिए, ये आ जाएगा जीरो से लेकर पाई, यहां आ जाएगा pi minus x into sine x, है ना भाई, साइन पाई माइनस एक्स क्या होता है, साइन एक्स होता है, और कॉस पाई माइनस एक्स क्या होता है, माइनस कॉस एक्स होता है, पर स्क्वायर है तो वापिस से कितना बन जाएगा one plus cos square x and dx. इसको मैंने फर्स्ट इक्वेशन और इसको मैंने क्या बोल दिया सेकंड इक्वेशन, दोनों को ऐड कर दो। जैसे दोनों को ऐड करोगे टू आई आ जाएगा इंटीग्रेशन जीरो से लेकर पाई, दोनों का एलसीएम है one plus cos square x, और ऊपर साइन एक्स कॉमन लिया तो अंदर आ जाएगा x plus pi minus x और साथ में कितना आ जाएगा dx। ये x से x कैंसिल कर दो, इस पाई को बाहर निकालो तो भाई यहां से आपके पास आ जाएगा two I is equal to pi integration zero से लेकर पाई, साथ में बताओ भाई ऊपर तो साइन एक्स आ रहा है और नीचे कितना आ रहा है, नीचे आ रहा है आपके पास one plus cos square x and d x. क्या ये समझ पा रहे हो, किसको टी मानने का सोच रहे हो? तो तुम ये सोच रहे होंगे सर कॉस एक्स को क्या मान लिया जाए टी, इसका फायदा minus sine x d x किसके इक्वल हो जाएगा, dt के इक्वल हो जाएगा, तो ये बन जाएगा two I is equal to pi integration, जब जीरो रखोगे तो वन और यहां पे माइनस वन और यहां पे आ जाएगा minus one upon one plus t square and d t. यहां से आपके पास आ जाएगा I is equal to, I is equal to कितना आ जाएगा पाई बाई टू और साथ में tan inverse t, tan inverse t from minus one से वन। क्यों? क्योंकि ये माइनस है ना भाई, ये तो इतना कंफ्यूज मत हो, ये माइनस ये लगा दो, ठीक है। अब वैल्यू रखो, ये आ जाएगा I is equal to minus pi by two, tan inverse minus one minus pi by four होता है और ये माइनस पाई बाई फोर, तो ये आ जाएगा I is equal to minus pi by two into minus pi by two which is equal to pi square by four. बस मेन मकसद क्या था, इस एक्स को हटाना। ये एक्स कैसे हटेगा, ये प्रॉपर्टी से, जब भी आए एक्स यही काम कर लेना, ठीक है। चलें आगे, इस टाइप का एक और सवाल है, ये रहा, करो भाई जल्दी से, क्या करोगे जल्दी बताओ भाई। यहां पे इसको अपन ने क्या मान लिया आई, इसको अपन ने क्या मान लिया आई, और जैसे ही आप इसने आई माना, आपने सेम वही काम किया, i is equal to same zero से लेकर पाई, आप वो प्रॉपर्टी यूज करेंगे तो ये आ जाएगा पाई माइनस एक्स इंटू, बच्चों tan of pi minus x क्या होता है बता सकते हैं? बहुत ही बढ़िया, tan of pi minus x अगर आप देखेंगे तो बच्चों ये किसके इक्वल होता है, माइनस टेन एक्स के इक्वल होता है। और similarly sec of pi minus x देखेंगे, ये भी कितना होता है, माइनस सेक एक्स के इक्वल होता है। तो यहां लिख दीजिए tan of pi minus x और अपॉन में कितना आ जाएगा secant of pi minus x और साथ में प्लस टेन ऑफ कितना आ जाएगा pi minus x and d x. बच्चों इसको सॉल्व करते हैं जीरो से पाई, देखें भाई पाई माइनस एक्स, यहां पे माइनस आएगा और इन दोनों में भी माइनस आएगा, कैंसिल आउट कर दीजिए। और जैसे ही आप इसको कैंसिल आउट करेंगे ये आ जाएगा tan x upon tan of x plus sec of x और कितना आ जाएगा dx। इसको मैंने फर्स्ट इक्वेशन बोला, इसको मैंने सेकंड बोला और दोनों को क्या कर दिया ऐड। जैसे ही दोनों को ऐड करेंगे बच्चों टू आई किसके इक्वल आ जाएगा, ये आ जाएगा जीरो से लेकर पाई और नीचे कितना आ जाएगा secant x plus tan x और ऊपर कितना आ जाएगा भाई टेन एक्स कॉमन निकाल लीजिए तो अंदर आ जाएगा x plus pi minus x and d x. ये कैंसिल आउट हो गया, पाई को बाहर निकाल दो तो आई कितना हो जाएगा pi by two into integration zero से लेकर पाई, यहां पे आ जाएगा आपके पास टेन एक्स अपॉन में कितना आ जाएगा secant x plus tan x. बच्चों इसमें मैंने क्या किया, secant x minus tan x से secant x minus tan x से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया। क्यों? क्योंकि secant square x minus tan square x कितना होता है बच्चों वन।
होता है ना वन। और जैसे ही आप ये काम करेंगे i is equal to कितना हो जाएगा, जीरो से पाई बाई टू, जीरो से लेकर पाई। देखें secant square x minus tan square x ये वन होता है तो ऊपर कितना आ जाएगा सेक एक्स टेन एक्स और माइनस कितना आ जाएगा टेन स्क्वायर एक्स, ये आ जाएगा एन डी एक्स। देख ले भाई हो जाएगा। अब बच्चों टेन स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन कैसे करते हैं, secant square x minus one करके। तो देखें भाई इसको लिख देते हैं i is equal to pi by two into integration zero से, देखो लंबे होते हैं ये सवाल है ना, और इसके लिए मैंने पहले ही कहा था पेशेंस चाहिए होता है, है ना। अगर पेशेंस नहीं है तुम्हारे अंदर और तुम यूं कहोगे सर जल्दी जल्दी कर दो, तो ये ऐसे नहीं होगा, क्योंकि चार या छह नंबर कोई सवाल तुम्हें देके जा रहा है तो तुम्हें उसमें थोड़ा सा टाइम इन्वेस्ट करना ही पड़ेगा, ठीक है। अब देखें भाई sec x into tan x है, इसका इंटीग्रेशन कितना होता है, आप पहले लिख लीजिए इसे sec x into tan x और माइनस इसको लिख दिया secant square x minus one and d x from zero से लेकर पाई। क्लियर है? बोलो भाई चले sec x tan x बताएं। तो i is equal to इसको लिख दिया pi by two into integration. देखें भाई इसको अपन ऐसा लिख सकते हैं, इसका इंटीग्रेशन होता है कितना होता है, है ना, एक सेकेंड रुकना, हम्म भाई इसका इंटीग्रेशन कितना होता है sec x tan x का, sec x from zero से लेकर पाई, ठीक है। और, और यहां पे इसका इंटीग्रेशन कितना होता है, देखो इसको पहले पूरा इंटीग्रेट ही कर लेते हैं, ये हो जाता है सीकेंट एक्स माइनस इसका इंटीग्रेशन होता है टेन एक्स और प्लस कितना हो जाएगा एक्स फ्रॉम जीरो से लेकर पाई। क्या तुम इसकी लिमिट डाल सकते हो, क्या इसका आंसर भी निकाल सकते हो? इजीली आप आंसर निकाल सकते हो, इसका आंसर आपके पास आ जाएगा, इसका आंसर आपके पास इजीली आ जाएगा। कीजिएगा और बताइएगा इसका आंसर किसके इक्वल आ रहा है, ठीक है भाई वैल्यू डालनी है और आंसर निकालना है। चलें आगे, आगे चलें अगले सवाल की तरफ। ये रहा, अब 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 तुम्हारी परीक्षा है, बताओ जरा क्या करना चाहिए। ऊपर sine x plus cos x है, क्या करना पड़ेगा, sine x minus cos x को क्या मान लिया जाए, sine x minus cos x को मान लिया जाए टी, क्योंकि इसका डिफरेंशिएशन होता है sine x plus cos x और dx ये किसके इक्वल हो जाएगा, ये इक्वल टू हो जाएगा dt के, है ना भाई। ये आई है, ये क्या है आपके पास आई। अब भाई लिमिट डाल दो, सीधे सीधे काम ही हो जाएगा। अच्छा एक और चीज बताओ, sine x minus cos x का जो होल स्क्वायर होता है ये किसके इक्वल होता है, one minus sine two x के होता है। तो इस तरीके से आप इसको सॉल्व करेंगे तो i is equal to आ जाएगा। जैसे आप इसके अंदर जीरो रखेंगे तो बच्चों यहां कितना आ जाएगा माइनस वन, और पाई बाय फोर रखेंगे तो कितना आ जाएगा जीरो। ऊपर तो आ जाएगा भाई dt upon nine plus sixteen और साइन टू एक्स की जगह आप लिख सकते हैं one minus sine x minus cos x को टी माना था ना, तो वन माइनस टी स्क्वायर। तो भाई ये बन जाएगा माइनस वन से zero, one upon twenty five minus sixteen times of t square d t.
सिक्सटीन कॉमन निकाल लिया तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस वन से जीरो, ये आ जाएगा one upon five by four minus t square d t. क्या अब तुम इसको सॉल्व कर सकते हो? ये फाइव बाय फोर का whole square, a square minus x square, और इस तरीके से इसका आंसर भी तुम लोग निकाल लो। तो ये फॉर्म पहचान पाए, है ना। अब हो जाएंगे इसके सवाल, प्रॉमिस करो, ठीक है, नीचे लिख देना प्रॉमिस है सर। अब इस टाइप का अगर सवाल आया तो हम गलत नहीं करेंगे, है ना। मतलब ये बहुत मुश्किल है किसी बच्चे को ये दिमाग में बिठाना कि अगर ऊपर sine x plus cos x है तो नीचे sine x minus cos x बनाना है, ठीक है। तो ये यही चीज है बस मेन इसी में। चलते हैं आगे, अगला सवाल ये रहा, एक और बेहतरीन सवाल, और ये सवाल तुम पहले कर चुके हो। अब आप बोलोगे सर हमने तो देखा ही नहीं ये सवाल, हमने कब किया? देखना बच्चों, इसको मैंने क्या कर दिया, आई मान लिया। ध्यान से देखना, अभी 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 तुम्हें याद आ जाएगा। अगर मैं x को tan थीटा रख देता हूं, अब tan थीटा क्यों रखा, क्योंकि बच्चों नीचे वन प्लस एक्स स्क्वायर है, और वन प्लस एक्स स्क्वायर है तो one plus tan square theta secant square theta होता है, और tan थीटा का डिफरेंशिएशन भी सीकेंट स्क्वायर होता है। देखें, करके देखें, dx किसके इक्वल आ जाएगा, secant square theta and d theta. तो आई क्या आ गया भाई, जब x को जीरो रखा तो थीटा जीरो, और x को वन रखा तो ये आ जाएगा पाई बाय फोर, ये आ जाएगा log e one plus tan theta, और नीचे कितना आ जाएगा one plus tan square theta, और dx की जगह कितना आ जाएगा secant square theta d theta. ये इससे कैंसिल। अब भाई log e one plus tan theta है, ये सवाल तुमने अभी किया था, देखो देखो निकालते हैं अभी, अभी निकालते हैं, ये रहा। अब कर पाओगे तो डायरेक्ट दे तो ऐसे कर लेना, और डायरेक्ट नहीं दे तो ऐसा देगा तो ऐसे भी तुम लोग आसानी से कर पाओगे। बताओ भाई कर लोगे क्या, बोलो। ये वाला सवाल अब तुमसे हो जाएगा, ये वाला, अरे कहां गया, एक सेकेंड एक सेकेंड, हाँ ये अब ये हो जाएगा आगे फर्दर। इसमें इसको क्या करोगे, किंग रूल लगाओगे और वो सेम वही प्रोसीजर, ठीक है। चलते हैं आगे अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल ये रहा, करो भाई। देखो इसको सबसे पहला अगर आप देखोगे अंडर रूट कॉट एक्स है, है ना, इसमें डायरेक्ट तो नहीं बना पाओगे, पर अगर आप इसको आप कॉस और साइन में चेंज कर दो, है ना, जैसे आप इसको चेंज करोगे बच्चों ये बन जाएगा पाई बाय सिक्स से लेकर पाई बाय थ्री। क्या बन गया, पाई बाय सिक्स से लेकर pi by three, one upon under root cos x upon under root sine x. इसका एलसीएम ले लो भाई, एलसीएम लेकर अगर आप इसको लिखना चाहें तो ऐसा भी लिख सकते हैं पाई बाय सिक्स और यहां लिख दिया पाई बाय थ्री, यहां ऊपर आ जाएगा अंडर रूट साइन एक्स और नीचे कितना आ जाएगा under root sine x plus root cos x dx आ गया। इसको मैंने बोल दिया भाई आई, इसको अपन क्या बोल देते हैं आई। अब इसमें लगा दो किंग रूल, क्यों? क्योंकि a प्लस बी का वैल्यू बच्चों पाई बाई टू है, a प्लस बी का वैल्यू कितना है पाई बाई टू। तो जैसे आप इसके अंदर किंग रूल लगाओगे ये आ जाएगा पाई बाई सिक्स से लेकर pi by three और यहाँ पे साइन किसमें चेंज हो जाएगा, कॉस, और कॉस किसमें चेंज हो जाएगा, साइन, क्योंकि sine 90 minus x cos x होता है और cos 90 minus x sine x होता है, तो ये बन जाएगा under root cos x upon under root of cos x plus under root of कितना आ जाएगा साइन एक्स और dx। आप इसको फर्स्ट इक्वेशन बोल दें, इसको सेकंड इक्वेशन बोल दें, इन दोनों को ऐड कर दें। जैसे दोनों को ऐड करेंगे टू आई आ जाएगा बच्चों पाई बाय सिक्स और यहाँ आ जाएगा पाई बाय थ्री और वन डी एक्स। क्यों? अरे डिनोमिनेटर सेम है, न्यूमरेटर ऐड करोगे सेम हो जाएगा, और अगर ये हो गया तो टू आई किसके इक्वल हो जाएगा, x from pi by six और यहां आ जाएगा पाई बाय थ्री। तो टू आई किसके इक्वल आ गया, pi by three minus pi by six के इक्वल, यानी टू आई किसके इक्वल आ गया पाई बाय सिक्स, यानी इससे आई कितना आ जाएगा पाई बाय ट्वेल्व। क्लियर है क्या? आंसर आ जाएगा इसका पाई बाय ट्वेल्व। आप कर पाओगे इस टाइप का। देखो इसमें ये ये वाला जो सवाल है ना, इसमें आ, साइन की पावर 2022 भी दे सकता है, नीचे भी साइन है ना, तो इस टाइप के सवाल जब भी बने आपको किंग रूल लगा के सॉल्व करना है। इसमें तो डायरेक्ट नहीं दे रखा था, कई बार ये ऐसे ऐसे टाइप के सवाल जैसे साइन की पावर 2022 अपॉन साइन की पावर 2022 प्लस कॉस की पावर 2, तो वो सेम है ना, तो जब भी a प्लस बी पाई हो रहा है तो ये किंग रूल लगेगा ही लगेगा, ठीक है। इस टाइप का सवाल आपसे हो जाएगा। चलते हैं आगे, अगला सवाल। अब पहले तो ये बताओ इसको सोचोगे कैसे, क्या x दिख रहा है क्या? तो पहला मकसद क्या होना चाहिए, x को हटाना, ठीक है। और अगर इस x को हटाने की तरफ जाओगे, किंग रूल लगाओगे तो i is equal to कितना आ जाएगा, जीरो से पाई, यहां आ जाएगा pi minus x upon one plus sine, sine pi minus x. बच्चों sine pi minus x sine x ही होता है, तो ये बन जाएगा जीरो से लेकर pi, pi minus x upon, upon में कितना आ जाएगा one plus sine x and d x. ये फर्स्ट इक्वेशन, इसको सेकंड बोल दिया, दोनों को ऐड कर दो तो टू आई किसके इक्वल आ गया, ये आ गया जीरो से लेकर पाई, नीचे आ जाएगा वन प्लस साइन एक्स और ऊपर कितना आ जाएगा पाई एंड डी एक्स। ये पाई तो बाहर निकाल दो। अब इसको इंटीग्रेट करना आसान है, कैसे? अरे इसको कुछ भी मत सोचो, वन माइनस साइन एक्स से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो। किससे मल्टीप्लाई कर दो, वन माइनस साइन एक्स से। उसका फायदा क्या होगा, नीचे देखो one minus sine square x बन गया, तो आई कितना आ गया पाई बाई टू integration जीरो से पाई। देखें ऊपर तो आ जाएगा वन माइनस साइन एक्स और नीचे कितना आ जाएगा one minus sine square x cos square x होता है, तो लिख लीजिए इसे cos square x and d x. अच्छा वन अपॉन कॉस स्क्वायर क्या होता है, सीकेंट स्क्वायर एक्स, तो ये बन जाएगा जीरो से लेकर पाई, यहां पे आ जाएगा secant square x minus sec x tan x d x. अरे इसका इंटीग्रेशन टेन एक्स होता है क्या, तो आई कितना आ गया पाई बाई टू, ये आ जाएगा tan of x minus sec of x from zero से लेकर पाई बाई टू, जीरो से पाई है ना, जीरो से कितना आ जाएगा पाई।
पाई रख सकते हो, जीरो रख सकते हो। इसका आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कितना आ रहा है। तो जब भी एक्स आए तो तुम्हें ये सेम मेथड फॉलो करना है। क्लियर है? चलें आगे, आगे चलते हैं। एक सेकेंड रुकना। चलिए पांच छह और सवाल है, चार सवाल और हैं। तो ये सारे मेन मेन, अब अब ये ये मेन मेन वाले सवाल हैं इसके बाद वाले, ठीक है, वो मैं अपने पसंद के लेकर आया हूं। देखना यहां पे आपको क्या बोला गया, ओ हो हो गजब, टेन इनवर्स है, पर टेन इनवर्स के अंदर कौन है, साइन एक्स, और साइन एक्स का डिफ्रेंशिएशन होता है कॉस एक्स। तो मैंने क्या किया बच्चों, साइन एक्स को टी मान लिया, साइन एक्स को क्या मान लिया, टी। तो कॉस एक्स dx किसके इक्वल हो गया, dt के इक्वल हो गया। तो ध्यान से देखें आई कितना आ जाएगा बच्चों, अगर x को जीरो रखोगे ये जीरो हो जाएगा, पाई बाई टू रखा तो वन। देखें साइन एक्स को टी बोला है तो ये आ जाएगा two t cos x d x d t बनेगा, है ना, ये dt बनेगा, और यहां पे कितना आ जाएगा टेन इनवर्स टी और dt। इस टू को बाहर निकाल दीजिए और इसके अंदर क्या लगेगा, बाई पार्ट्स, इसके अंदर क्या लग जाएगा, बाई पार्ट्स। बाई पार्ट्स लगाइए तो i is equal to two. ध्यान से देखें, आपने टेन इनवर्स टी को छोड़ा, t का integration t square by two minus whole integration, इसका इंटीग्रेशन हो गया टी स्क्वायर बाई टू और इसका integration one upon one plus t square d t, है ना, इसका डिफ्रेंशिएशन। बच्चों इस टू को अंदर मल्टीप्लाई किया तो ये आ जाएगा, है ना, लिमिट कहां से कहां तक है, जीरो से वन, जीरो से वन। देखें भाई ये बन जाएगा i is equal to two तो अंदर ले गए तो ये आ जाएगा t square tan inverse t, इसमें तो लिमिट डाल के इसको फ्री कर दो, है ना, इस टू से टू को अंदर ले गए तो माइनस ये बन जाएगा t square upon one plus t square d t, कहां से कहां तक, जीरो से वन तक। इसमें प्लस वन और माइनस वन कर दो ताकि नीचे वाले की शक्ल ऊपर बन जाए। अब ध्यान से देखें, ये तो आप रख दें i is equal to one रखा तो ये आ जाएगा पाई बाय फोर, जीरो पे तो जीरो। अब इसकी बात करते हैं माइनस, देखो जो वन बना है उसका integration t minus tan inverse t. अरे समझ पा रहे हो, जीरो से वन, अरे रख पाओगे, class 12th में हो तुम, क्या ये कर पाओगे कि t square plus one upon t square plus one उसको वन लिख देना और वन के इंटीग्रेशन को टी लिख देना, है ना, हाँ बहुत ही बढ़िया। और इसको आप ऐसा लिखेंगे और यहां पे कितना कर देंगे प्लस, सही किया ना, समझ रहे, ये गलत किया है, गलत है, यहाँ माइनस ही आएगा, ठीक है, यहाँ कितना आ जाएगा माइनस, ठीक है। वन और जीरो रख दो, आंसर निकल जाएगा, जीरो पे तो जीरो ही है और वन पे इसका वैल्यू आ जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा pi by two minus one, I is equal to कितना हो जाएगा pi by two minus one, ये इजीली आपसे सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो ये मेन कुछ सवाल थे डेफिनेट इंटीग्रेशन के, ठीक है। तो मैंने इनडेफिनेट और डेफिनेट के कुछ सवाल जो हैं जो मुझे लगता है कि ये आ सकते हैं, और देखो ये वीडियो थोड़ा सा लेंदी इसलिए है, है ना, मैं नहीं चाहता एक भी ऐसा सवाल छूटे, ठीक है। और तुम भी कमेंट बॉक्स में बता सकते हो, क्या तुम लोग चाहते हो कि अपन क्योंकि चैप्टर्स लंबे हैं यार, है ना। अभी जैसे एरिया एक छोटा चैप्टर है तो उसका वीडियो थोड़ा आ, कम होगा, ठीक है, आ, उसका ड्यूरेशन कम होगा, पर इंटीग्रेशन आप खुद ही जानते हैं, ठीक है। और मैं नहीं चाहता एक भी कंसेप्ट ऐसा छूटे जहां से सवाल आए और तुम्हारा एक नंबर भी कटे, ठीक है। तो यार ये मुझसे प्रॉमिस करो, देखो मैं अपना हंड्रेड परसेंट एफर्ट डाल रहा हूं, अब तुम्हारी प्रॉमिस के ऊपर है कि तुम क्या अपना हंड्रेड परसेंट डालने को तैयार हो गया, ठीक है। एक एक कंसेप्ट को तुम करने को तैयार हो गए, ऐसा ना हो कि सर ये हमें समझ नहीं आ रहा हम तो इसको छोड़ देते हैं, ये आया तो ठीक है, नहीं आया तो भी ठीक, नहीं ये काम नहीं करना है, ठीक है। चलें आगे, आगे चलें, ध्यान से देखिए इस सवाल को, ये मेरा आ, यहाँ पे इसका इंटीग्रेशन करना था आपको, ठीक है। ध्यान से देखें, ये ऐसा कुछ दे रखा है बच्चों। सबसे पहले अगर मैं बात करूं, इस टू को अपन ऊपर ले जा सकते हैं और इसको अपन ऐसा लिख सकते हैं under root one plus x square into, ध्यान से देखें लॉग, लॉग के अंदर एक तो वन प्लस एक्स स्क्वायर है और माइनस कितना हो जाएगा लॉग ऑफ एक्स स्क्वायर, और अपॉन में कितना हो जाएगा एक्स की पावर फोर एंड डी एक्स। देखें अभी भी ये खत्म नहीं होगा, अभी अपन को क्या करना है, अभी अपन को और सिंप्लीफाई करना है। Under root one plus x square और माइनस होता है तो ये डिवाइड में कन्वर्ट हो जाता है और इन दोनों को डिवाइड करोगे तो ये आ जाएगा one plus one by x square और अपॉन में कितना आ जाएगा एक्स की पावर एन डी एक्स। अब बच्चों इसको सॉल्व करना है तो ध्यान से देखें, यहां पे one plus one upon x square बन रहा है, तो मैंने क्या किया, इसमें से एक्स स्क्वायर कॉमन निकाल लिया। जब इसके अंदर से आप एक्स स्क्वायर कॉमन निकालेंगे तो बाहर कितना निकल जाएगा एक्स, उसको इससे डिवाइड मार दीजिए, ये आ जाएगा under root one plus one by x square और लॉग, लॉग में कितना आ जाएगा one plus one by x square और आ, बाहर कितना बच जाएगा one upon x cube and d x. अब किसको टी मानेंगे आप, सीधे सीधे one plus one by x square को क्या मान लेंगे टी, तो इसका differentiation minus two upon x cube d x, ये किसके इक्वल आ जाएगा डी टी। तो भाई यहां से आपके पास बन जाएगा, ध्यान से देखें, ये आ जाएगा under root of t log of t और यहां पे आ जाएगा minus d t by two. इसमें क्या करोगे, बाईपास लगाओगे, बाईपास लगा के क्या इसको सिंप्लीफाई कर दोगे, हो जाएगा तुमसे, ठीक है, एक ही लाइन में वो सॉल्व हो जाएगा। चलें आगे, आगे चलते हैं अगले सवाल की तरफ। ये फिर से इसके आने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं, ये तुम्हारे NCERT का सवाल है, ध्यान से देखना। इस सवाल को सॉल्व करने से पहले मैंने क्या किया, मैंने ये देखा यहां पे मुझे किसको इंटीग्रेट करना था, यहां पे मुझे इस तरीके से इंटीग्रेट करना था, under root of sine cube x into sine of x plus alpha and d x. बच्चों यहां पे मैंने क्या किया, ध्यान से सुनना, इस वाले में ये स्टेप आप थोड़ा सा याद रखें, इसमें अपन साइन एक्स से मल्टीप्लाई भी कर दिया और साइन एक्स से डिवाइड भी कर दिया। क्या किया, साइन एक्स से मल्टीप्लाई और साइन एक्स से डिवाइड। इस साइन की पावर फोर एक्स को बाहर निकालोगे तो साइन की पावर टू एक्स आएगी, तो यहां लिख लीजिए one upon sine square x और यहां कितना आ जाएगा वन अपॉन, है ना, इंटीग्रेट तो लगा दिया, वन अपॉन कितना आ जाएगा अंडर रूट, अंडर रूट में कितना आ जाएगा साइन x plus alpha, एक काम करो इस साइन एक्स प्लस अल्फा को भी ओपन कर दो। साइन एक्स प्लस अल्फा को क्या किया अपन ने, ओपन कर दिया। तो यहाँ पे ध्यान से देखें, नीचे तो कितना है साइन एक्स और ऊपर कितना आ जाएगा sine x cos alpha plus cos x sine alpha dx, ठीक है, ऐसा हो गया। इसको सिर्फ मैंने ओपन किया है ना। अब देखना इसको डिवाइड मारोगे तो ये आ जाएगा इंटीग्रेशन, इसको ऊपर ले गए तो ये हो जाएगा cosec square x upon, upon में कितना आ गया बच्चों, देखो इसको इससे डिवाइड किया तो अंडर रूट में कितना आ गया कॉस अल्फा प्लस, इसको इससे किया तो cot x into sine alpha आ गया। अब मुझे ये बताओ अल्फा तो कांस्टेंट है, अगर आप इस अंदर वाली quantity which is cos alpha plus cot of x into sine alpha, अगर आप इसको टी स्क्वायर बोलते हो, इसका डिफरेंशिएशन ये तो जीरो प्लस इसका differentiation cosec square x sine alpha minus dx is equal to कितना आ जाएगा टू टी डी टी आ जाएगा क्या। और जैसे ये काम आप करेंगे, देखें कॉस स्क्वायर एक्स का वैल्यू रख दीजिए, तो यहां से आप बोल देंगे सर इंटीग्रेशन, यहां नीचे तो बन जाएगा under root of t square, ऊपर कितना आ जाएगा भाई कॉसेक स्क्वायर एक्स का वैल्यू यहां से लिख सकते हैं minus two t d t into one upon sine alpha आ जाएगा। बच्चों ये टी स्क्वायर से ये भी कैंसिल हो गया, और ये जैसे ही आप कैंसिल करोगे यहां आ जाएगा minus two upon sine alpha तो बाहर, और इसका इंटीग्रेशन कितना हो गया टी प्लस सी। क्या टी का वैल्यू यहां से फिर से रख सकते हो, और जैसे ही रख सकते हो क्या इसका आंसर निकाल सकते हो। तो ये बहुत प्यारा सवाल है। एक और मेथड है इसका, यहाँ पे कई लोग इस वाली चीज को टी स्क्वायर बोल देते हैं, वो थोड़ा आसान रहता है, है ना। किसको टी स्क्वायर बोल देते हैं, sine of x plus alpha upon sine alpha, इसको आप क्या बोल देते हैं टी स्क्वायर। इसका डिफरेंशिएशन है ना अपॉन साइन एक्स, इसका डिफरेंशिएशन बच्चों ये बन जाता है ये, है ना, वो जो साथ में ये साइन अल्फा आएगा वो तो कांस्टेंट है, तो इसका डिफरेंशिएशन ये बनेगा और उससे वो थोड़ा आसान हो जाता है। तो आप दोनों में से कोई भी मेथड यूज कर सकते हैं, आपका आंसर आ जाएगा। चलें आखिरी सवाल आज का, ये सवाल बोलता है I is equal to कितना बोला है, ध्यान से देखें जीरो से लेकर पाई बाई टू, ये आपका एग्जाम्पल का सवाल है, है ना, NCERT में एग्जाम्पल में गिवन है ये साइन एक्स डी एक्स, ठीक है। ये कुछ छुपे हुए सवाल हैं जो आने के चांसेस हैं, है ना, बच्चा इनको नॉर्मली स्किप ही करके जाता है, तो अपन ने उनको सब ढूंढ लिया, ठीक है। तो I is equal to, इसके अंदर किंग रूल लगाया तो जीरो से लेकर कितना हो गया बच्चों पाई बाई टू, और लॉग यहाँ पे कितना आ जाएगा sine pi by two minus x, है ना भाई, प्रॉपर्टी यूज कर लेना, ए से b f of x d x, ये कितना होता है ए से लेकर बी, और यहाँ कितना आता है f of a plus b minus x है डी एक्स। अब देखें भाई यहाँ पे कितना आ जाएगा sine of pi by two minus x, है ना, और ये कितना हो जाता है इंटीग्रेशन जीरो से पाई बाई टू, ये बन जाता है log cos x dx।
अब आप क्या करेंगे, आप इन दोनों को ऐड कर दीजिए। जैसे दोनों को ऐड करेंगे two I is equal to कितना हो जाएगा, इंटीग्रेशन जीरो से पाई बाई टू, ये आ जाएगा लॉग ऑफ साइन एक्स और plus log of cos x and d x. बच्चों लॉग में प्लस होता है तो मल्टीप्लाई में कन्वर्ट हो जाता है, और इसको आप ऐसा भी लिख सकते हैं log sine x cos x. इसको मैंने टू से मल्टीप्लाई कर दिया, डिवाइड कर दिया। उसका रीजन क्या है बच्चों, two sine x cos x sine two x होता है। तो देखें भाई I is equal to कितना आ गया, जीरो से पाई बाई टू, एक तो बन गया लॉग साइन टू एक्स और माइनस कितना आ गया जीरो से पाई बाई टू और ये आ जाएगा लॉग टू डी एक्स। अब ध्यान से देखना, इसके अंदर मैंने क्या किया बच्चों, टू एक्स को टी मान लिया। अब जब आप टू एक्स को टी मानेंगे तो यहां से dx किसके इक्वल आ जाएगा बच्चों, dt by two. तो भाई ये सवाल कुछ इस तरीके से बन जाएगा, टू आई है ना, ये टू आई था, तो two I is equal to integration क्या हो जाएगा, जीरो से लेकर पाई, है ना, क्योंकि जीरो रखा तो जीरो, पाई बाई टू रखा तो पाई, और यहां पे कितना आ जाएगा log of sine t, log of कितना आ जाएगा sine t minus into d t by two, ठीक है, और माइनस माइनस ध्यान से देखना बच्चों, आपने क्या किया, इस लॉग टू को बाहर निकाल दिया, ये बन जाएगा जीरो से पाई बाई टू और वन डी एक्स। अब बच्चों एक चीज बताओ मुझे, आपने एक प्रॉपर्टी पढ़ी होगी, अगर इंटीग्रेशन जीरो से लेकर a f I f x d x है, जीरो से two a f x d x है, ये two times of integration zero से a f x d x भी होता है। ये कब होता है, जब f of two a minus x किसके इक्वल हो जाए, एफ एक्स के इक्वल हो जाए, ठीक है। ये प्रॉपर्टी अपन ने पढ़ी थी वन शॉट में, तो यहां से ये प्रॉपर्टी मैं यूज करता हूं, ठीक है। तो ये ये इसको मैंने क्या कर दिया, पाई बाई टू लिखा और टू लिख दिया। इस टू को का क्या कर सकते हैं, नीचे उतार सकते हैं, और इस टू को जैसे नीचे उतारेंगे, two I is equal to इस टू को नीचे उतारा तो two upon two integration zero से लेकर पाई बाई टू, ध्यान से देखें लॉग ऑफ कितना आ जाएगा sine t d t minus इसका integration pi by two log two हो जाएगा। अब बच्चों ये वाली क्वांटिटी फिर से, ये तो कैंसिल हो गया, ये क्वांटिटी फिर से आई बन गई, तो two I is equal to I minus pi by two log two हो गया, तो यहां से आई की वैल्यू आप क्या बोल देंगे, I is equal to pi by two log two और एक माइनस, ये इसका फाइनल आंसर। और इस तरीके से इसको आप सॉल्व कर सकते हैं। ये इसका मेन स्टेप है, ये वाला, ये वाला क्या बोला, प्रॉपर्टी होती है जीरो से two a f x d x, ये टू नीचे उतर जाता है, पर ये कब उतरता है, जब f of two a minus x किसके इक्वल होता है, एफ एक्स के। तो इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो I hope आपके जितनी भी क्वेरी है और जितने भी प्यारे प्यारे सवाल हैं जो NCERT या फिर उसके एग्जाम्पलर या फिर जितने भी पीवाईक्यूज आए हैं, ठीक है, वो सारे इसमें कवर हो गए, ठीक है। तो बस अब आपको यही करना है, वो वन शॉट और ये दोनों आपने जब कर लिया तो आपका अब ये चैप्टर से कोई सा भी एक ऐसा सवाल नहीं है जो आप नहीं बना सकते। तो I hope you understood it well. Thank you, all the best, stay positive, stay motivated. मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर और हंसते रहिए यार, है ना, और टेंशन मत लेना, रौनक सर है साथ में। बाय, टेक केयर गाइस, मिलते हैं।